Hello everyone and welcome to engineers Wallah. Good morning to all of you. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे होंगे और आज की आपकी क्लास भी काफी सुंदर और अच्छी होने वाली है। ठीक है, तो आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे paint, distemper और बिटुमिन के बारे में, सॉरी paint, distemper और varnish के बारे में। बट फिर भी कुछ टॉपिक्स आपको यहाँ पे मैं पहले जो कवर करने थे, यानी जैसे टिम्बर वाला टॉपिक, उसको मैं पहले कवर करूंगा, then after that हम लोग बात करेंगे अबाउट दिस टॉपिक। ठीक है, साथ में आप लोगों को आज, जैसे कल मैं आप लोगों से कॉल नहीं कर पाया था इसके ऊपर, लेकिन आज हम लोग जरूर कॉल करेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले तो एक बार जल्दी से आप लोग ज्वाइन कर लें, फिर आप लोग स्टार्ट करेंगे। ठीक है भाई, सबसे पहली बात तो <clears throat> I hope you will not mind, मेरा गला थोड़ा खराब है, आपको पता है पिछली आ, कई क्लासों से मेरा गला खराब है, बट उससे ज़्यादा लेना देना है नहीं गले से, आप तो सिर्फ पढ़ने पे ध्यान देना। ठीक है, कल भी खराब था लेकिन कल क्या पढ़ने पे ध्यान था ना आप लोगों का, तो इसलिए पता भी नहीं चला होगा कि कुछ सर का गला खराब है भी कि नहीं। ठीक है, तो ऐसे नहीं पता चलेगा आप लोगों को, बस आप लोग निरंतर क्लास में बने रहिए, लगातार क्लास को ज्वाइन करते रहिए, बस आपका ये काम होना चाहिए। ठीक है, चलिए तो आज हम लोग बात करेंगे, पहले सबसे पहले बात करेंगे अबाउट द टिम्बर चैप्टर, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। और उसके बाद हम लोग शुरुआत करेंगे अपने paint, distemper और बिटुमिन वाले इंपॉर्टेंट पार्ट की। <clears throat> होप सो कि आपको जो चीज़ें हैं वो अच्छे से समझ में आएंगी इस क्लास के अंदर, और आप लोगों को कॉन्फिडेंस तो मिल ही रहा होगा। ठीक है, अच्छा जो बच्चे रेगुलर ज्वाइन कर रहे हैं वो एक बार जरूर मुझे बताएंगे <clears throat> हाँ एक बार जल्दी से मुझे बताएंगे कि कमेंट बॉक्स में एक रेड कलर का हार्ट द्वारा एक आप मुझे संदेश देंगे कि सर ये जो आप पढ़ा रहे हैं सब्जेक्ट, इससे हमारा कॉन्फिडेंस जो है वो काफी बढ़ रहा है, और कॉन्फिडेंस बढ़ता है ना तो उससे आप लोगों को बहुत बढ़िया लगता भी होगा। ठीक है, तो कॉन्फिडेंस बढ़ने से ना आप लोगों के अंदर एक जोश जुनून ना अंदर आ ही जाता है अपने आप कि यार अब थोड़ा सा किसी का साथ मिल गया, अब तो यार फोड़ देंगे, अब तो यार कर ही लेंगे, एक वो वाला एटीट्यूड ना आप लोगों के अंदर आ जाता होगा। तो ये चीज जरूर आप लोगों को समझ में आंदी आती होंगी क्लास के अंदर। ठीक है, तो हम लोग शुरुआत करेंगे बेटा। वेरी नाइस, जो बच्चा रेगुलर है ना उसका तो कोई बाल भी बांका कर नहीं सकता, उसको तो कोई मतलब छेड़ ही नहीं सकता, ये समझ लो उसकी तो एक रैंक पक्की है जो रेगुलर आ रहा है। <clears throat> देखो मैं आपके साथ एक दो मिनट समय आपके साथ निकालूंगा, उसके बाद हम लोग थोड़ा हैबिचुअल हो जाएंगे, मेरा गला भी थोड़ा गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम लोग क्लास को शुरू करेंगे। देखो यार, तबीयत खराब ऐसे मौसम में आपकी भी होगी, मेरी भी है, हाँ बशर्ते आपको बस बैठ के पढ़ना है, उसमें आपका दिमाग जाएगा, लेकिन यहाँ पे दिमाग और आवाज़ दोनों चल रही है, तो यहाँ पे जो एफर्ट्स है ना वो आपके लिए इसलिए लगाए जा रहे हैं। देखो सिंपल सी बात है, गला खराब हो, तबीयत खराब हो, कुछ भी हो, एक चीज बहुत आवश्यक है, वो है प्रयास।
प्रयास रुकने नहीं चाहिए, सिलसिला रुकना नहीं चाहिए और आपका सिलेक्शन रुकना नहीं चाहिए। और उसके लिए पीडब्ल्यू ने हमेशा ही आप लोगों के साथ बहुत ही बेजोड़ मेहनत की है। ऐसा शायद ही कभी किसी ऑर्गेनाइजेशन में आपने देखा होगा कि आप लोगों के लिए, चाहे वो पेड क्लासेस हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे आपको गाइडेंस करने की बात हो, चाहे आप लोगों को एक सही डायरेक्शन में ले जाने की बात हो, हमेशा पीडब्ल्यू आगे रहा है और पीडब्ल्यू ने हमेशा आप लोगों को एक सही दिशा, सही डायरेक्शन दी है। ठीक है, तो जो सही दिशा सही डायरेक्शन है ना, ये आप लोगों के चाय मंगा दो यार एक। एक बच्चे ने बहुत अच्छा कहा, सर चाय मंगा लीजिए। ठीक है, नहीं बेटा शाम को टाइम नहीं हो सकता, आप इसको रिकॉर्डेड देख सकते हैं और बहुत ही जल्दी दो से तीन दिन में क्लास कंप्लीट भी होने वाली है। पूरा रिवीजन आप लोगों का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का हो जाएगा। ठीक है, ओके, चलिए अभी इसके बाद हम लोग बात करेंगे और साथ में आप लोगों को पता है हमारा एक बैच चलता है, अगर प्रैक्टिस बैच के नाम से एक बैच है हमारा, और वो उसमें स्पेशली अगर आपको क्वेश्चंस की ज्यादा रिक्वायरमेंट है तो वो भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग शुरुआत करेंगे बेटा आज की क्लास की। <clears throat> सर कल भी क्लास होगी? हाँ बेटा, नॉन स्टॉप क्लास है, नॉन स्टॉप डेली क्लासेस होंगी, एक भी ऐसा दिन नहीं होगा जिस दिन आपकी क्लास आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, तो क्लासेस आपकी नॉन स्टॉप रेगुलर रहेंगी, बिल्कुल रहेंगी। ठीक है, चलिए ओके, चलिए शुरुआत करें बेटा इस टॉपिक की। तो देखो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अबाउट द टिम्बर. <clears throat> और अभी तक आप लोगों ने मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, हाँ इस पे आप लोगों को जो पीडीएफ थी क्लास की जो मैंने कहा था वो आप लोगों को मिल गई होगी। तो जो मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है देवेश सर पीडब्ल्यू, हालांकि नीचे भी लिखा हुआ है, लेकिन हमारे दोस्त ऐसे हैं कि उनको दिखाई नहीं देता। बहुत सारे बोलते हैं सर आपने सर बताया नहीं सर, वो खाली स्लाइड तो हमें दिखी, लेकिन सर वहाँ पे आपका कहीं दिखा नहीं सर वो टेलीग्राम चैनल। तो आप उन सभी के लिए ये मैं लिख दिया है इस जगह पे बेटा, ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, आप यहाँ पे कनेक्ट कर लेना, यहाँ पे आपको मिल जाएगा पीडीएफ, मिलता है बेटा, है ना। मैं ड्रॉप कर दिया, आप लोग देखिएगा पिछले क्लासेस का भी, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। डन। चलिए चलिए अभी हम लोग शुरू करेंगे बेटा। प्रैक्टिस सेशन कहाँ मिलेगा वो बेटा आप लोगों को पीडब्ल्यू के ऐप के ऊपर मिलेगा। ओके चलिए अभी हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट के बारे में डिस्कशन करेंगे। एक बच्चा कह रहा है सर यूनिटी में मेल की पर्सनल इंफॉर्मेशन की क्या जरूरत है? बेटा इट्स योर चॉइस, ये आपका चॉइस है, मुझे इससे ज्यादा मतलब है नहीं जो आप अभी पूछ रहे हो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा चैप्टर को। तो ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है और साथ में आप लोग मेरा जो जो पीडब्ल्यू ऐप है उसके ऊपर भी जाएंगे तो वहां पे भी आपको क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, क्लास का पीडीएफ आपको मिल जाएगा पीडब्ल्यू ऐप के ऊपर, राइट। चलिए शुरुआत करें बेटा हम लोग। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये यूनिटी आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है। जैसे बहुत सारे बच्चों ने ज्वाइन भी कर लिया होगा, मैं आपको दिखाता हूं एक बार। देखो इतने सारे स्टूडेंट हैं, <clears throat> अब इनमें से मैं किसी को भी कॉल लगा सकता हूं। चलो एक बार कॉल लगा के देख लें, आज थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास को। बताओ जल्दी से एक बार करके देख लें, फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे अपनी को। ठीक है, <coughs> क्लास में तो पढ़ते ही हैं, कल हम लोग कर नहीं पाए थे।
बेटा सारे टॉपिक्स रिवाइज हो रहे हैं, आप डेली रेगुलर आओगे तो उस बात को पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यस सर, करके देखते हैं एक बार किसी से बात, और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे क्लास की। चलो एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ किसको कॉल करूं जिसका नाम यहाँ पे दिख रहा है, जिसका नाम, बहुत सारे नाम हैं, तो जिनके नाम यहाँ पे दिख रहे हैं उनमें से आप मुझे बता दीजिए किसको मुझे कॉल करना चाहिए। <clears throat> जल्दी से बताओ। यहाँ पे नाम दिख रहे हैं आप लोगों को, ये नाम दिख रहे हैं, इनमें से किसी को भी कॉल कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। और अपनी गरिमा में रहिएगा, नहीं तो फोन काट दूंगा मैं, इंजीनियरों में जानता हूं तुम सबको। ओके चलिए, तो ये हम लोग स्टार्ट करते हैं बेटा। एक बच्चे को मैं मैं अपने एकदम आंख बंद करके ऐसे चूज कर लूंगा, और उसके बाद जहां देखो यहाँ मेरी ये बीच वाली उंगली ऐसे रुक जाएगी ना, मैं वहीं पे इसको रोक कॉल कर दूंगा। तो ये आ, क्या नाम है इनका, महाहेवन, इनको हम लोग कॉल करते हैं एक बार, <clears throat> ठीक है। इनको एक बार कॉल कर लेते हैं। अब उठाएंगे तब है, नहीं तो फिर आगे भी बढ़ना पड़ेगा हमें। अक्कड़ बक्कड़ ही किया है मैंने ये, तो ये तो उठा नहीं रहे हैं, तो इनको छोड़ना पड़ेगा। अभी हम लोग दूसरे किसी स्टूडेंट को कॉल कर लेते हैं स्टार्टिंग में, ये इनको कर लेते हैं कॉल। वो कैंसिल कैसे होगा, पर वापस से देख लेता हूं मैं एक बार। चलिए नवीन कुमार को कॉल कर लिया जाए एक बार, जो भी अटेंड करेगा उससे हम बात करेंगे। नहीं बेटा, इसको पीडब्ल्यू ऐप के थ्रू ज्वाइन कर रखा होगा ना, तभी आप लोगों को देख, देखने को मिलेगा, है ना। चलो खैर इसको अभी छोड़ते हैं अब, क्योंकि इसमें पता नहीं क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या ये समझ नहीं आ रहा। क्लास टू करते हैं। <clears throat> मैंने तो सोचा था आप लोगों को सुबह सुबह मिला देता हूं किसी एक एस्पिरेंट से, पर हम लोग अपनी क्लास को शुरू करते हैं, ज्यादा हो जाएगा ये, ठीक है। करें बेटा क्लास को शुरू। चलिए <clears throat> चलिए तो शुरू करते हैं बेटा क्लास को, और अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। ध्यान से सुनिएगा, एक एक वर्ड को ध्यान से सुनिएगा। देखो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि टिम्बर है क्या चीज। देखिए टिम्बर जो है ना, ये आपके पास में इंडस्ट्रियल नेम है किसका, लकड़ी का। ध्यान से सुनिए आप सारी चीजों को। टिम्बर जो है आपके पास में, <clears throat> सुनिए बात को ध्यान से और सुनने की समझने की कोशिश कीजिए। मैं आपको क्या कह रहा हूं, अब अब बातें नहीं करेंगे, अब पढ़ना स्टार्ट कर चुके हैं हम लोग, ठीक है। और भाई सभी लोग ज्वाइन कर लो, ऐसे मत किया करो कि आधे लोग ज्वाइन कर रहे हो आधे ज्वाइन नहीं कर रहे।
चलिए तो स्टार्ट करें बेटा हम लोग। तो आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे about the about the timber, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान से सुनिएगा आप लोग सभी। और इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा महत्व रखता है चैप्टर, क्योंकि जब इस चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं ना तो लोगों के पसीने छूट जाते हैं, क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते हैं लोगों से, ठीक है। तो इसलिए ये वाला टॉपिक या इस चैप्टर आप लोगों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से एक बार इस चैप्टर में आप लोग अपना दिमाग लगाइएगा। देखो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे <clears throat> सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि आपके पास जो टिम्बर है ये है क्या चीज। तो टिम्बर आपके पास लकड़ी का, जो आपके पास वुड होती है, लकड़ी, लकड़ी का जो इंडस्ट्रियल नेम है, लकड़ी को जब हम लोग कंस्ट्रक्शन फील्ड में इस्तेमाल करते हैं तो उसे हम लोग टिम्बर बोलते हैं। क्या कह रहा हूं, जब लकड़ी को, जब लकड़ी को टिम्बर, जब लकड़ी को आप लोग इंडस्ट्रियल फील्ड में यूज करते हो या फिर कहते हो कि कंस्ट्रक्शन फील्ड में आप इस्तेमाल करते हो, तो इसे हम लोग टिम्बर के नाम से जानते हैं। अब देखिए जंगल में कोई एक पेड़ खड़ा हुआ है तो इसके ना चार पार्ट्स होते हैं। पहला ये वाले पार्ट को हम लोग क्राउन कहते हैं। क्या कहते हैं? क्राउन कहते हैं। ये वाले पार्ट आपके ब्रांचेज यहाँ पे लिखे हुए हैं। एक पार्ट होता है इसका ट्रंक, या इसको कई कई जगह पे हम लोग स्टेम के नाम से भी जानते हैं, <clears throat> ठीक है। और लास्ट में इसका एक पार्ट है जिसे रूट के नाम से जानते हैं। तो देखो यहाँ पे जैसे रूट जो होता है वो जमीन के नीचे वाला पार्ट होता है रूट, ठीक है। जमीन के नीचे वाला जो पार्ट है वो आपके पास रूट हो गया। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें जो पेड़ होता है ना, इस पेड़ का पूरा का पूरा पार्ट हमारे इस्तेमाल में नहीं नहीं लिया जाता। हम लोग इसमें से क्या करते हैं बेटा, ठीक है, paint और टिम्बर में दिक्कत होती है ना, अब नहीं होगी, अब ध्यान से सुनिए, ओके ओके। चलिए अभी देखिए बेटा ध्यान से इस बात को सुनिए, ये भी काफी इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। तो मैंने आपको बताया कि भाई पेड़ जो होता है ना, इसके चार पार्ट होते हैं। पहला जहां पे फल फूल पत, फल फूल पत्तियां वगैरह लगती हैं उसको बोलते हैं क्राउन पार्ट। दूसरा पार्ट होता है ब्रांचेस यानी कि शाखा। तीसरा होता है ट्रंक या स्टेम मतलब तना। और लास्ट में एक मैंने बताया रूट, रूट का मतलब होता है जड़ें। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने की कोशिश कीजिए <clears throat> कि यहाँ पे हम लोग क्राउन का इस्तेमाल नहीं करते हैं, दूसरा रूट्स का इस्तेमाल हम लोग कंस्ट्रक्शन में नहीं करते। तो इसके सिर्फ दो ही पार्ट इस्तेमाल होंगे, पहला आपके पास ब्रांच इस्तेमाल होगा और दूसरा आपके पास में ट्रंक यानी कि तना इस्तेमाल होगा। अब एग्जाम में पूछता है सबसे ज्यादा मात्रा में कौन इस्तेमाल होगा, तो सबसे ज्यादा मात्रा में 70 टू 80% आपका क्या होगा, ट्रंक या तना इस्तेमाल होगा, और ब्रांचेज आपकी 20 से 30% मात्रा में इस्तेमाल होंगी। तो पेड़ के इन चार पार्ट्स में से सिर्फ और सिर्फ दो पार्ट इस्तेमाल लिए जाते हैं। पहला आपके पास ट्रंक 70 टू 80 और आपके पास ब्रांचेस जो कि 20 से 30%, ब्रांचेस का मतलब होता है शाखाएं जो कि लगभग आपकी 20 से 30% काम में ली जाती हैं, ठीक है। तो ये चीज इंपॉर्टेंट थी। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे कि देखो सबसे पहले <clears throat> सबसे पहले मैं आपको बताता हूं हम लोग क्या करते हैं, पेड़ ना जंगलों में खड़ा रहता है। पेड़ क्या होता है बेटा, पेड़ आपका जंगल में खड़ा हुआ है और जब ये पेड़ आप लोगों का लगभग 50 से 100 साल का हो जाता है, क्या कह रहे हो बेटा, 50 से 100 साल का हो जाता है, इसको बोलते हैं बेटा प्रॉपर मैच्योरिटी।
ठीक है, प्रॉपर मैच्योर, प्रॉपर मैच्योर मतलब ये आप लोगों को एकदम परिपक्व हो चुका है, किसके लिए, कटने के लिए। तो जब ये पेड़ आप लोगों का प्रॉपर मैच्योर हो चुका है, इसकी मैच्योर एज कितनी मानी जाती है बेटा पेड़ की, वो 50 से 100 साल। अलग अलग टाइप के पेड़ों के लिए पेड़ की जो मैच्योर एज है वो 50 से 100 साल मानी जाती है। This is also important question, exam में आपसे पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है बेटा। अब इसके बाद में जब हम लोग ये पेड़ आपका परिपक्व हो जाता है, प्रॉपर मैच्योर हो जाता है, तब इस पेड़ को हम लोग काटते हैं। काटने को हिंदी में हम लोग, सॉरी, काटने को हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में फॉलिंग ऑफ द ट्री या कटिंग भी बोल सकते हो, लेकिन कटिंग नहीं बोलना चाहिए। फॉलिंग मतलब होता है पेड़ों को गिराना, ठीक है, इसका मतलब होता है पेड़ों को गिराना। तो हम लोग क्या करते हैं बेटा, पेड़ों पेड़ों को गिराते हैं। उसके बाद में जब ये पेड़ गिर जाता है <clears throat> तो इसको रफ टिम्बर बोलते हैं। जब पेड़ आपका काटा जाता है जंगलों से तो इसको हम लोग रफ टिम्बर बोलते हैं। This is important point, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए, अगर ये बात आपके समझ में आ चुकी है तो देखिए दूसरा पॉइंट आपके पास <clears throat> कि फिर इस रफ टिम्बर को हम लोग क्या करते हैं, इसमें से जड़ों को हटा देते हैं, पत्तियां वगैरह, पत्तियां वगैरह जो होती हैं, फल वगैरह होते हैं, इन सब चीज, फल मतलब फल तो होंगे नहीं, पत्तियां वगैरह ये सारी चीजें इनको हम लोग हटा देते हैं। इसमें सिर्फ क्या क्या होगा, एक आपके पास में होंगी ब्रांचेस और एक पास में होंगी शाख, सॉरी एक तो होंगी ब्रांचेस, एक होगा स्टेम यानी कि तना। उसके बाद इसको प्रॉपर शेप और साइज हम लोग दे देते हैं। तो प्रॉपर शेप और साइज देने के बाद जो इसको टिम्बर को बोलेंगे वो बोलेंगे बेटा कन्वर्टेड टिम्बर। अब एक चीज और दिमाग में आती है कि जब ये जंगल में खड़ा रहता है तब इसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो जंगल में जब खड़ा हुआ है तो इसको हम लोग स्टैंडिंग टिम्बर के नाम से जानते हैं। तो <clears throat> तीन चीजें हुई। सबसे पहले जब जंगलों में खड़ा हुआ है तो आपके पास कौन सा टिम्बर होगा, स्टैंडिंग टिम्बर। उसके बाद जब इसको हम लोग काटेंगे तो इसको हम लोग बोलेंगे रफ टिम्बर, और जब इसको प्रॉपर शेप और साइज दे दिया जाएगा तो इसको हम लोग बोलेंगे कन्वर्टेड टिम्बर। तो ये तीन आपके पार्ट होते हैं जो कि आपको याद रखने हैं, ठीक है, कन्वर्टेड टिम्बर। <clears throat> समझ में आया बेटा? तो तीन पार्ट है आपके पास, standing timber, rough timber, converted timber. Okay, तो तीन चीजें तो आपको क्लियर समझ में आ जानी चाहिए। ओके, कोई बात नहीं बेटा, लेट आ गए, लेकिन अब जो है क्लास में रेगुलर बने रहना। लेट आना is not a big issue, but class में लेट आना इज अ बिग इश्यू, ठीक है। चलिए ओके, ये दब कैसे नहीं रहा, चाय मंगाने की इच्छा थी, चाय नहीं आई अभी तक। सुनो <clears throat> तो हमने क्या बोला, ये समझ में आया कितना सुंदर बना हुआ है कि सर जो पेड़ होता है आपके पास में उसके चार पार्ट होते हैं, रूट होता है, क्राउन होता है, ट्रंक होता है, ब्रांचेज होती हैं। ब्रांचेज और ट्रंक का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, ये 20 से 30 परसेंट, ये 70 से 80 परसेंट इस्तेमाल होता है। जब पेड़ जंगलों में खड़ा रहता है तो उसको स्टैंडिंग टिम्बर कहते हैं, उसको काटने के बाद उसको रफ टिम्बर, और काटने के बाद उसको प्रॉपर शेप और साइज दे दिया जाए तो उसे हम लोग बोलेंगे कन्वर्टेड टिम्बर। ये बात आपको एकदम दिमाग में बैठ चुकी है। अब हम लोग चलेंगे अपने नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में टिम्बर शब्द आया कहां से? <clears throat> ये जो टिम्बर शब्द है, ये टिम्बर शब्द आया कहां से? तो ध्यान रखना, ये जो चाहे चाहे नहीं, टिम्बर शब्द जो है आपके पास में, ये टिम्बरेन एक शब्द होता है इंग्लिश का, वहां से आया है, और इसका मतलब होता है बिल्ड करना। भाई टिम्बर मैंने आपको क्या बताया था, लकड़ी जो होती है, जो लकड़ी आपके पास में होती है, उस लकड़ी का जो लकड़ी आपके पास में होती है उस लकड़ी के ही, उसी लकड़ी के जो लकड़ी आपके पास में होती है उसी को जब हम लोग कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में इस्तेमाल करते हैं, कंस्ट्रक्शन फील्ड में इस्तेमाल करते हैं बेटा, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, टिम्बरेन बोलते हैं। Sir big fan from Nepal, thank you so much भाई, और नेपाल को भी मेरा बहुत सारा प्यार। देखिए बेटा यहाँ पे लिखा हुआ है that's why timber always represent the use in the building और द कारपेंट्री और द इंजीनियरिंग वर्क। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि हम लोग जब भी कभी टिम्बर वर्ड बोल रहे हैं, लकड़ी इस्तेमाल, लकड़ी वर्ड का इस्तेमाल नहीं कर रहे, हम लोग टिम्बर शब्द को बोल रहे हैं। तो जहां भी टिम्बर शब्द मैंने बोल दिया तो सीधी सीधी भाषा में इस बात का ध्यान रखो कि वहां पे बिल्डिंग, कारपेंट्री या इंजीनियरिंग वर्क की बात हो रही होगी। अब देखो यहाँ पे तीनों चीज मैंने अभी आपको पढ़ाई थी, standing timber, rough timber, converted timber. पेड़ को काटने से पहले जब जंगल में पेड़ खड़ा हुआ है तो उसको हम लोग स्टैंडिंग टिम्बर कहेंगे। पेड़ को काटने के बाद, सॉरी <clears throat> पेड़ को काटने के बाद जो लकड़ी हमें प्राप्त होगी उसे हम लोग रफ टिम्बर कहेंगे। पेड़ को प्रॉपर शेप और साइज देने के बाद जो लकड़ी प्राप्त होगी उसे कन्वर्टेड टिम्बर कहेंगे। तो ये तीनों चीजें आप लोगों को पता चल गई। अब क्या होता है इसका केमिकल कंपोजिशन, या इसको कहोगे कि भाई इसमें केमिकल कंपोजिशन का मतलब है रासायनिक संगठन, कि भाई कोई भी जो आपके पास में टिम्बर है उसका रासायनिक संगठन सर कैसे होगा। रासायनिक संगठन का मतलब ये होता है कि उसमें कौन-कौन से ऐसे रासायनिक जो पदार्थ होते हैं या रासायनिक आपके पास कंपोजिशन है जिनसे मिलकर के वो बना हुआ है। तो देखिए इसके अंदर कार्बन होता है 49%, ऑक्सीजन होता है 44%, हाइड्रोजन होता है 6%, ऐश होती है 1%। ये ड्राई वुड की बात की रही, सूखी लकड़ी होती है उसके अंदर आपके पास इस तरीके का केमिकल कंपोजिशन पाया जाता है। और अब क्योंकि <clears throat> ये बहुत सारे अलग-अलग केमिकल कंपाउंड से मिलकर के बना हुआ है पेड़, तो इसलिए हम इसको नेचुरल पॉलीमर मटेरियल कहते हैं। हिंदी में इसको कहेंगे बेटा प्राकृतिक बहुलक पदार्थ। क्या बोलेंगे हिंदी में? इसको बोलेंगे प्राकृतिक बहुलक पदार्थ। ओके, प्राकृतिक बहुलक पदार्थ। तो बेसिकली हमें ये समझ में आया, ठीक है, क्या समझ में आया कि सर देखिए <coughs> जो लकड़ी होती है उसके चार पार्ट होते हैं, ट्रंक और जो स्टेम है उसका इस्तेमाल करते हैं। जब लकड़ी खड़ी हुई जंगलों में या पेड़ खड़ा हुआ जंगलों में तो उसको स्टैंडिंग, काटने के बाद रफ, और उसको प्रॉपर शेप और साइज देने के बाद हम उसको क्या बोलते हैं, कन्वर्टेड टिम्बर कहते हैं। अभी जब कन्वर्टेड टिम्बर तक आप लोग समझ जाते हो, ठीक है, <clears throat> ओके, जब कन्वर्टेड टिम्बर तक आप समझ जाते हो तो यहाँ पे अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने समझा कि भाई इसमें मेन जो चीज है आपके पास वो ये है कि जब पेड़ आप लोगों का यूज किया जाएगा तो उसको कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में इस्तेमाल कर रहे हैं तभी हम लोग उसको टिम्बर बोलेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपको एक चीज और ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जनरली हम लोग, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है कि जब हम लोग पेड़ को काटते हैं तो कौन से पेड़ को काटेंगे जिनका डाया 600 mm से ज्यादा होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा जिन पेड़ का डाया 600 mm से ज्यादा होता है ना उन्हीं पेड़ों को हम लोग इस्तेमाल करते हैं टिम्बर के रूप में। <clears throat> कमेंट बॉक्स में जल्दी से आ जाना चाहिए, dia is greater than 600 mm। जिन पेड़ों का डाया 600 mm से ज्यादा होता है उन्हीं पेड़ों को टिम्बर के रूप में इस्तेमाल करते हैं। फिर आपको standing, rough timber, converted timber समझ में आ गया। अब इसका केमिकल कंपोजिशन भी आप लोगों को समझ में आ गया है। अब इसका मेन जो है ना वो है आपका क्लासिफिकेशन, मतलब टिम्बर का क्लासिफिकेशन कैसे किया जाता है। तो देखो टिम्बर जो होता है ना वो दो तरीके का होता है। <clears throat> टिम्बर मतलब लकड़ी, लकड़ी जो है बेटा वो दो तरीके से क्लासीफाई की जाती है आप लोगों की। पहला आपके पास में एक्सोजीनस ट्रीज और दूसरा है एंडोजीनस। जैसे मैंने कल आपको जब स्टोन पढ़ाया था तो स्टोन की एक एक चीज को बारीकी से समझाया है मैंने। सेम ऐसे ही यहां पर भी हर एक चीज आपको बारीकी से समझ में आएगी, बस आप लोग ध्यानपूर्वक और धैर्यपूर्वक सुनते रहिए इस टॉपिक को, ठीक है। अभी देखो बेटा, <coughs> सबसे पहले मैंने बोला कि जनरली जो आपकी ट्री होती है, जो लकड़ी होती है, उसको दो तरीके से क्लासिफाई कर रहे हैं। पहला है एक्सोजीनियस ट्रीज, दूसरा है एंडोजीनियस ट्रीज। देखो एक्स से याद रखो, एक्स से तुम गलत चीजें याद मत रख लेना। एक्स से होता है बेटा एक्सटर्नल, क्या होता है? एक्सटर्नल, एक्सटर्नल। और दूसरा क्या हो जाएगा, हालांकि इन होता है वो, लेकिन एक आइडिया लग जाएगा, इससे याद रखना है आप लोगों को इंटरनल। तो ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ आउटसाइड होती है, क्या बोल रहा हूं बेटा, ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ आउटसाइड होती है, एक्सटर्नल लिख रहा है ना, ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ, ग्रोथ कैसे कहां पे होगी, आउटसाइड होगी, ग्रोथ आउटसाइड होगी, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल, सॉरी एक्सोजीनस ट्रीज। और ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ इंटरनल होगी, जिनकी ग्रोथ इंटरनल होगी, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, उसे हम लोग बोलेंगे एंडोजीनियस ट्रीज। अब देखो ये चीज तो क्लियर हुई सभी को, तो चलो जल्दी से सभी लोग लिखेंगे, ऐसे लिख दो एक्स एक्सटर्नल एंड इंटरनल, जल्दी से लिखेंगे बेटा कमेंट बॉक्स के अंदर। <coughs> क्या लिखेंगे, <coughs> लिखेंगे एक्स एक्सटर्नल और इन इंटरनल, जल्दी से लिख देंगे, ओके। अभी देखिए, अब देखो यहां पे एक बात पता चलनी चाहिए, ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ बाहर की तरफ होती है, ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ बाहर की तरफ होती है, और देखो जिन पेड़ों की ग्रोथ बाहर की तरफ होगी, <coughs> वेरी नाइस, एक बार चाय पी लेते हैं, है ना, गला खराब थोड़ा सा है तो वो सही भी हो जाएगा और थोड़ा रिलैक्स भी मिल जाएगा। आउटसाइड का मतलब बाहर की ओर बेटा, <clears throat> बताऊंगा अभी, टेंशन मत लीजिए। ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ बाहर की तरफ होती है उनको हम लोग बोलते हैं एक्सोजीनियस। अरे यार चाय पीते ही आवाज में डिफरेंस दिख गया, ठीक है। और ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ अंदर की तरफ होती है उसको हम लोग बोलते हैं एंडोजीनियस ट्रीज, ठीक है। अब देखिए जो आपके एक्सोजीनियस ट्रीज होते हैं ना बेटा, कौन से, जो आपके एक्सोजीनियस ट्रीज होते हैं, तो ये जो एक्सोजीनियस ट्रीज होते हैं ना बेटा, ये सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं, मोस्ट वाइडली यूज्ड। क्या लिखूंगा, मोस्ट वाइडली यूज्ड, ये सबसे ज्यादा आपके इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। मोस्ट, अरे ये क्या हुआ, ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। और इसको मैं अगर बोलूंगा लिमिटेड यूज, लिमिटेड यूज का मतलब इनका बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है, लिमिटेड यूज। तो चलो <clears throat> ध्यान से सुनते हुए जाना, हर एक चीज आपके दिमाग तक बैठेगी। सबसे पहले मैंने आपको बोला बेटा जनरली आपके जो पेड़ होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पेड़ आपके कौन कौन से, एक्सोजीनस ट्रीज और एंडोजीनस ट्रीज। एक्सोजीनस का मतलब होता है एक्सटर्नल पेड़, एक्सटर्नल का मतलब ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ आउटसाइड होती है, बाहर की तरफ होती है, उनको एक्सोजीनस ट्रीज कहेंगे। और ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ अंदर की तरफ होगी उनको हम लोग एंडोजीनस ट्रीज कहेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल समझिए, कोई पेड़ है आपके पास, मान लो दो पेड़ थे, <clears throat> अब एक पेड़ था आपके पास में, वो कुछ ऐसा था, पतला, एकदम पतला पतला इस तरीके से था, ठीक है, पैदा मतलब अभी वो पैदा हुआ है, ये पेड़ पैदा हुआ है। एक ऐसी एक और पेड़ था वो आपका यहां तक था, <clears throat> ये था, अब ये दो तरीके के पेड़ हैं, जड़ इनकी नीचे तक जा रही है ऐसे, जड़ इसकी भी नीचे तक जा रही है। तो जो पेड़ बाहर की तरफ ग्रो करेगा वो कैसे ग्रो करेगा, इसके चारों तरफ इसकी डाया जो है बढ़ती चली जाएगी। ये बाहर की तरफ ग्रो कर रहा है, देखो बाहर की तरफ ग्रो कर रहा है, तो बाहर की तरफ इस तरीके से, हालांकि ऊपर भी बढ़ेगा थोड़ा थोड़ा, लेकिन मेनली इसका जो काम है वो बाहर की तरफ बढ़ना है। इस तरीके से आपका बढ़ता रहेगा। तो इतना इतना चौड़ा हो गया एक पेड़। और दूसरा जो पेड़ है आपके पास वो क्या हुआ भाई, वो आपके पास में पहले इतना था, मान लो उसके चारों तरफ ये रिंग बनी, दूसरा, फिर तीसरा रिंग बनी, फिर चौथी रिंग बनी, मान लो ये ऐसे हो गया। लेकिन अब इसका मेन काम क्या हो रहा है, ये ना ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, मतलब ये लंबा अंदर की तरफ, जैसे आप ये वाले पार्ट बन गए तो अभी अंदर की तरफ ग्रोथ करता हुआ जा रहा है, अंदर की तरफ ग्रोथ करता हुआ जा रहा है। तो अंदर की तरफ ग्रोथ करेगा तो ऊंचा होता चला जाएगा, ये पेड़ आपका लंबा होता हुआ चला जाएगा। ठीक है बेटा, क्या हो जाएगा, ये आपका जो पेड़ है वो लंबा होता हुआ चला जाएगा। तो दो तरीके के पेड़ हैं आपके पास में, एक आपका है बेटा कौन सा, this is the exogenous trees, ये आपका एक्सोजीनस ट्रीज है जो कि बाहर की तरफ ग्रो करेगा, और ये आपके पास में एंडोजीनस ट्रीज है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को बात समझ में आई होगी। ऐसे पेड़ जो बाहर की तरफ ग्रो करते हैं उनको हम लोग बोलते हैं एक्सोजीनस ट्रीज, और जो अंदर की तरफ ग्रो करते हैं उनको बोलते हैं हम लोग एंडोजीनस ट्रीज। दोनों क्लियर हो गया सभी को, बहुत अच्छे। अभी देखो <coughs> अभी देखो नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे। अभी जो एक्सोजीनस ट्रीज है ना, ये दो तरीके से आगे डिसाइड किया जाता है। पहला कॉनिफर ट्रीज और दूसरा डेसिडियस ट्रीज। जैसा मैंने आपको बताया कि एंडोजीनस ट्रीज आपके पास में ना, मैंने आपको क्या बोला, ऐसे पेड़ जो अंदर की तरफ ग्रो करेंगे। अब एक बात बताओ मुझे, जैसे एक पेड़ है मान लो, अब ये अंदर की तरफ ग्रो करेगा, अंदर की तरफ ग्रो कैसे करेगा, अंदर की तरफ भाई ग्रो, मान लो इधर से कोई पेड़ इधर की तरफ ग्रो करेगा, ये इसका सेंटर है, ठीक है। अब अंदर की तरफ ग्रो कर रहा है तो ऐसे ग्रो करता हुआ जा रहा है, लेकिन जब सेंटर बीच में आ जाएगा, मान लो फॉर एग्जाम्पल, चलो ऐसे समझते हैं, ये क्या कर रहा है बेटा, ये ना अंदर की तरफ ग्रो कर रहा है, <clears throat> पेड़ आपका अंदर की तरफ ग्रो कर रहा है, ऐसे करता हुआ जा रहा है, देखो करता हुआ जा रहा है, करता हुआ जा रहा है, लेकिन अब बीच में मान लो एक सेंटर लाइन है, अंदर की तरफ ग्रो कर रहा है, ग्रो कर रहा है, ठीक है। अब जब ये ग्रो करता हुआ जाएगा तो आपको ये बात तो पता है कि यार ये अंदर की तरफ जब ग्रो करेगा तो एक टाइम ऐसा आ जाएगा जब इस अपने सेंटर पे आ जाएगा, और जब ये अपने सेंटर पे आ जाएगा तो क्या होगा, जो आपके जो ग्रेन्स है ना, ये ऊपर की तरफ मुड़ना चालू कर देंगे, ऐसे ऐसे, और जब ऊपर की तरफ मुड़ना चालू कर देंगे तो अब क्या होगा बेटा, यहाँ पे जो पेड़ है वो ऊपर की तरफ, मतलब वो पेड़ आपके लंबे हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, पेड़ आप लोगों के ऊंचे और लंबे हमें देखने को मिलेंगे। कैसे मिलेंगे, ऊंचे और लंबे पेड़ हमें देखने को मिलेंगे। बात समझ में आ रही है? तो जब ऊंचे और लंबे पेड़ हमें देखने को मिलते हैं तो इससे एक बात तो साफ हो जाती है कि इनकी जो हाइट होगी वो कैसी मिलेगी सर आपके पास में, हाइट आपको ज्यादा मिलेगी, जबकि एक्सोजीनस पेड़ की हाइट कैसी मिलेगी आपको, कम मिलेगी। ये बात क्लियर हुई? तो अब देखो मैं आप लोगों को एक क्लियर बता देता हूं बात। ये जो आपके पास पेड़ है ना, ये पेड़, ये कौन-कौन से पेड़ हो सकते हैं, हालांकि आगे एग्जांपल दूंगा मैं आपको। बांस का पेड़, बैम्बू, खजूर का पेड़, ठीक है, पाम यानी कि ताड़, अरे कैसे दब रहा है बार बार। एक होता है आपके पास में पाम का पेड़ यानी कि ताड़ का वृक्ष, एक आपके पास में होता है कौन सा बेटा, बनाना, केले का पेड़, एक होता है आपके पास में कोकोनट का पेड़। ये सभी आपने देखे होंगे, ये सभी एकदम लंबे और ऊंचे होते हैं, देखा है आप लोगों ने। लेकिन एक चीज आपने महसूस करी होगी, केले के पेड़ का इस्तेमाल नहीं करते। नारियल के पेड़ का इस्तेमाल हम लोग कंस्ट्रक्शन में देखा है आपने यूज करते हुए? नहीं करते। हम लोग जो कोकोनट का हो गया, खजूर का पेड़ हो गया, क्या इन पेड़ों का इस्तेमाल कभी आप लोगों ने यूज करते हुए देखा है इंडस्ट्री के अंदर, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में? नहीं देखा होगा। सिर्फ एक पेड़ का इस्तेमाल होते हुए देखा होगा जिसका नाम है बैम्बू, यानी कि बांस। और बांस का पेड़ कहां पे इस्तेमाल किया जाता है, कोई पूछे आप लोगों से, तो इसका फोल्डिंग में इस्तेमाल किया जाता है। कहां पे इस्तेमाल किया जाता है बेटा? इसका इस्तेमाल हम लोग स्कैफोल्डिंग के अंदर करते हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इसका मैंने बता दिया कि इसके जो यूजेज है ना वो काफी लिमिटेड यूजेज है। अब हम लोग आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक पे जिसका नाम है एक्सोजीनस ट्रीज। अब देखो बेटा, एक्सोजीनस पेड़ क्या होता है? एक्सोजीनस पेड़ जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, ठीक है बेटा। <clears throat> ओके, एक्सोजीनस जो पेड़ होते हैं आपके पास में वो दो तरीके के होते हैं। <clears throat> बिल्कुल सही कहा, फॉर्म वर्क में इस्तेमाल करते हैं हम लोग, स्कैफोल्डिंग में इस्तेमाल करते हैं, इन जगहों पे हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलिए एक मिनट बस चाय खत्म कर लें, फिर एकदम झमाझम जबरदस्त जैसा डेली करते हैं वैसे ही शुरू करेंगे इसको। <clears throat> आइए चलिए, अब एकदम आवाज एक, आवाज एकदम ऐसी हो चुकी है बुलंद। आइए चलो बेटा, लेकिन क्लास वही बात है ना, क्लास ईमानदारी से आप लोग ज्वाइन नहीं कर रहे हो, इसीलिए गड़बड़ हो रही है इस जगह पे। क्लास अगर रेगुलर और ईमानदारी से करोगे बेटा, एक परसेंट दिक्कत नहीं आने दूंगा क्लास के अंदर। चलिए शुरुआत करते हैं बेटा, देखिए एक बार ध्यान से इसको। अब मैंने आपको ये बोला कि भाई एक्सोजीनस पेड़ क्या होता है, तो एक्सोजीनस पेड़ दो तरीके से क्लासिफाइड होते हैं। पहला आपके पास कॉनिफर है, दूसरा आपके पास में डेसिडियस। कॉनिफर मतलब ऐसे पेड़ जो सदा हरे भरे रहेंगे। कॉनिफर का मतलब होता है सदाबहार पेड़। सदाबहार पेड़ उन पेड़ों को बोलते हैं जिनकी पत्तियां कभी भी गिरती नहीं है, मतलब जब तक नई पत्तियां नहीं आ जाएंगी तब तक पुरानी वाली नहीं झड़ती हैं। दूसरा है डेसिडियस। डेसिडियस का मतलब ऐसे पेड़ जिनकी पत्तियां एक मौसम आने पर गिर जाती हैं, उन्हें हम लोग कहते हैं पतझड़ी, यानी कि डेसिडियस ट्री। ये क्लियर हो गया बेटा आप लोगों को। चलिए अब देखो, दो चीजें मैंने आप लोगों को बता दी, कॉनिफर और डेसिडियस। कॉनिफर का मतलब सदाबहार पेड़, डेसिडियस का मतलब हार्डवुड यानी कि पतझड़ी वृक्ष, ठीक है। अब यहां पे एक बात लिखा हुआ है कि सॉफ्टवुड और हार्डवुड। आपने देखा होगा, आपने देखा होगा कई बार जब सर्दियां आ जाती हैं तो हमारी स्किन जो होता है ना थोड़ी ड्राई हो जाती है। स्किन ड्राई हो जाती है तो हमें ऐसा लगता है कि यार हाथों में यहाँ पे ना पानी की कमी लग रही है, या फिर गर्मियों में तेज धूप में आपने देखा होगा कि आपको ऐसा लगता है बॉडी में ना पानी नहीं रहा। बॉडी में जब पानी नहीं रहता ना तो आप लोगों को कैसा लगता है, थोड़ा हार्ड फील होता है, आपकी बॉडी थोड़ी सी ऐसी लगती है कि यार रिजिड होती जा रही है। तो इस वजह से जहां पर पानी मौजूद होगा वो तो होगा सॉफ्टवुड, जहां पे पानी कम मौजूद होगा वो होगा आपके पास में हार्डवुड। लेकिन अगर कोई पूछे कि कौन सा पेड़ हमारे लिए ज्यादा अच्छा होता है तो आप बताएंगे हार्डवुड हमारे लिए ज्यादा अच्छा होता है। अभी स्टार्ट करते हैं हम लोग सबसे पहले अपना एक्सोजीनस ट्रीज। देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट समझेंगे। एक्सोजीनस पेड़ क्या होता है, लिखा हुआ है कि the tree growth, the trees which grow outside the are called the exogenous trees. ऐसे पेड़ जो बाहर की तरफ ग्रो करते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं बेटा एक्सोजीनस ट्रीज। क्या बोलूंगा, ऐसे पेड़ जो बाहर की तरफ ग्रो करते हैं ऐसे पेड़ों को हम लोग एक्सोजीनस ट्रीज कहते हैं, ठीक है। दूसरा point, These type of trees are generally used in the engineering activity. अभी आपको बता भी दिया था कि ये आपके मोस्ट वाइडली यूज्ड हैं। ये चल क्यों नहीं रहा, क्या चक्कर है इसमें, ठीक है, ये क्या होते हैं बेटा आपके, हाँ अभी सही है। ये देखिए बेटा, ये आपके क्या होते हैं, मोस्ट वाइडली यूज, मैंने अभी आपको बताया था। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि these type of trees are most widely use in the engineering activity में इनका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, इस टाइप के जो पेड़ होते हैं इनके अंदर circular ring in the horizontal direction added up each year. अब इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था कि भाई कोई एक पौधा है, अब उसके चारों तरफ एक रिंग बनती हुई जा रही है, देखो रिंग बनती हुई जा रही है, दिख रही है आप लोगों को, रिंग बनती हुई जा रही है और पेड़ आपका ग्रो करता जा रहा है। इसी तरीके से बेटा पेड़, ऐसा थोड़ी है सारे पेड़ बचपन से इतने इतने ज्यादा थिकनेस के होते हैं, नहीं, इनकी जो ग्रोथ है वो धीरे धीरे होती है हर साल। तो ये माना जाता है कि हर साल पेड़ के चारों तरफ, क्या बोला बेटा, हर साल पेड़ के चारों तरफ एक नई सर्कुलर रिंग जुड़ जाती है। उस नई सर्कुलर रिंग को हम लोग एनुअल रिंग या एनुलर रिंग कहते हैं, मतलब वार्षिक छल्ला उसको हम लोग कहते हैं। और ये वार्षिक छल्ला क्या करता है, पेड़ की उम्र को दिखाता है। These two points are very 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 important, ठीक है, ये दोनों दोनों पॉइंट ध्यान रखेंगे कि ये जो दोनों पॉइंट है, ये वाला और ये वाला, these both points are very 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 important. क्या है सर, पहली बात तो ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ आउटसाइड होती है उनको एक्सोजीनस ट्रीज कहते हैं। एक्सोजीनस ट्रीज सबसे ज्यादा इंजीनियरिंग एक्टिविटी में इस्तेमाल किए जाते हैं। तीसरा पॉइंट कि इन पेड़ों में हर साल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक सर्कुलर रिंग जुड़ती चली जाती है, ठीक है, हर साल एक सर्कुलर रिंग जुड़ेगी जिसे हम लोग बोलेंगे एनुअल रिंग या एनुलर रिंग, और ये पेड़ की उम्र को दर्शाती है कि पेड़ की उम्र क्या है, ठीक है। ये बात आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। कोई पूछेगा एज ऑफ ट्री को कौन बताता है, तो आंसर दीजिए कौन बताता है बेटा एज ऑफ ट्री को। चलिए उसके बाद में देखो, मैंने आपको बताया था कि जो एक्सोजीनस ट्रीज होते हैं दो तरीके के होते हैं। अब दो तरीकों में कौन कौन सा है, ये मैंने आगे लिखा भी है कि अभी जो आपके पास एंडोजीनस ट्रीज, एक्सोजीनस ट्रीज है, एक्सोजीनस ट्रीज आपके पास दो तरीके का होगा। कौन कौन सा होगा, तो पहला लिखा हुआ है आपके पास में the first point is the conifer trees and the second point is the deciduous trees, ठीक है। तो पहला आपके पास में कौन सा है, कॉनिफर ट्रीज है, और दूसरा आपके पास में क्या है सर, डेसिडियस। जैसा अभी रिसेंटली आपको बताया, और मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं, and this is very very important topic जहां से क्वेश्चन बन सकता है, तो ध्यान से सुनिए इस बात को, तो ध्यान से सुनिए बेटा क्या क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। तो लिखा हुआ है कॉनिफर ट्रीज के अंदर सॉफ्टवुड या सदाबहार लकड़ी इसको हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा कि these type of trees never shed their leaves until new are grown up. मैंने आपको क्या बोला था, कॉनिफर ट्रीज में सॉफ्टवुड प्राप्त होती है और इन्हें हम लोग सदाबहार पेड़ के नाम से जानते हैं। क्या बोला था, कॉनिफर ट्री जो होती है इन्हें हम लोग सदाबहार पेड़ के नाम से जानते हैं और इनके अंदर जो लकड़ी प्राप्त होती है वो सॉफ्ट लकड़ी होती है। ये चीज भी क्लियर करी थी आप लोगों को कि भाई ऐसे पेड़ जिन, अब सदाबहार से क्या समझ में आ रहा है, ऐसे पेड़ जिनकी पत्तियां हमेशा हरी भरी रहती हैं, ऐसे पेड़ जिनकी पत्तियां तभी गिरती हैं जब तक नई नहीं आ जाती तब तक नहीं गिरेंगी, तभी गिरेंगी जब नई आ जाएंगी, ठीक है। दूसरा पॉइंट, <clears throat> अब इन पेड़ों में लिखा हुआ है कि इन पेड़ों के अंदर डिस्टिंक्ट एनुअल रिंग होती है। अब मुद्दा ये आता है what is the distinct, what is the meaning of the distinct, ठीक है। तो किसी को पता है तो जल्दी से बताइए बेटा। डिस्टिंक्ट का मतलब होता है स्पष्ट दिखाई देना, डिस्टिंक्ट का मतलब होता है स्पष्ट दिखाई देना। इस बात से बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है, लेकिन आज आपको पूरा याद हो जाएगा, ठीक है। डिस्टिंक्ट का मतलब होता है स्पष्ट दिखाई देना और इनडिस्टिंक्ट का मतलब होता है बेटा अस्पष्ट, अस्पष्ट। अब यहाँ पे एक नया नाम और इंट्रोड्यूस हुआ, नया नाम और इंट्रोड्यूस हुआ जिसका नाम है मेडुलरी रिंग्स। अब देखो जैसे पेड़ आपके पास ऐसा होता है, <clears throat> ऐसा आप लोग जानते हो कि सर पेड़ आपके पास ऐसा होता है, पेड़ काटोगे ना ऊपर से तो ऐसा दिखेगा, ठीक है। लेकिन अब जो ऐसा दिख रहा है, ध्यान से सुनिएगा इस बात को बेटा, हम लोग बोलते हैं कि जब पेड़ काटते हैं ना तो पेड़ काटने के बाद में बेटा कुछ ऐसा हमें दिखाई दे रहा होता है, पेड़ काटने के बाद हमें कुछ ऐसा दिखाई दे रहा होता है। कैसा बेटा? ऐसा दिखाई दे रहा होता है। तो इसमें तुम ध्यान से देखो, मैं टॉप वाले पार्ट को यहां पे बना रहा हूं, <clears throat> ऐसे मैं बना रहा हूं। तो देखिए आपके पास में मान लो कोई एक पेड़ है, अभी जो पेड़ आपका ऐसे दिख रहा है, इस पेड़ में मतलब समझ गए ना, देखो मैं इस पेड़ को अगर कहीं से भी काटूं, इस पेड़ को कहीं से काटूंगा तो पेड़ कहीं से काटने के बाद यहां से काटूंगा तो ऊपर से एक टॉप से कैसा दिखेगा बेटा, ये ऐसा ही तो दिखेगा, ठीक है। तो ये जो जितने भी छल्ले आपको दिखाई दे रहे हैं इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, इन्हें हम लोग बोलते हैं एनुअल रिंग्स। क्या बोलते हैं? एनुअल रिंग्स, मतलब वार्षिक छल्ले, ठीक है। मतलब ये सर्कुलर रिंग जो दिख रही है इनको एनुअल रिंग्स बोलते हैं। और और समझिए यहां पर होता क्या है कि ये जो आपके पास में एनुअल रिंग्स होती है ना सारी की सारी, ये कुछ रेडियल फाइबर्स के द्वारा, किसके द्वारा बेटा, रेडियल फाइबर्स के द्वारा ऐसे बंधी हुई होती हैं। आपस में क्या होता है, इनमें बॉन्डिंग होती है। तो रेडियल फाइबर्स क्या करते हैं, इनको ऐसे बांध करके रखते हैं। और इन रेडियल फाइबर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, इन रेडियल फाइबर्स को हम लोग बोलते हैं मेडुलरी रेज। क्या बोलते हैं बेटा, इन जो आपके पास ये जो पिंक कलर से जो मैंने अभी बनाई है इनको बोलते हैं बेटा मेडुलरी रेज। एक काम जरूर करिएगा, जहां जहां पे मैंने एक्चुअली रिंग लिखा हुआ है उसको थोड़ा ठीक करना है। जहां जहां पे मैंने रिंग लिखा है ना मेडुलरी के साथ, वो एक्चुअली रेज है, वो गलती से एक बार लिख गया है इस जगह पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, दोनों जगह पे कर देता हूँ सही, ओके। तो यहाँ पे रिंग्स नहीं है, मेडुलरी रेज होती है और, और एनुअल रिंग्स होती है, ठीक है बेटा। तो मेडुलरी रेज इनको हम लोग बोलेंगे। तो दो चीजें हमारे समझ में आ गई कि मेडुलरी रेज क्या है और मेडुल आपके पास में एनुअल रिंग्स क्या है। तो एक चीज क्लियर करिए बेटा कि जब हम लोग पेड़ की बात कर रहे हैं यहाँ पे, चलो इसको मैं हटा देता हूं, इसकी तो जरूरत ही नहीं है अपने को। <clears throat> अभी देखिएगा, एक मिनट एक मिनट रुकिए, इसको हम लोग रिंग रेज कर देते हैं, ओके। हाँ जी, अभी देखिए बेटा, तो पेड़ को जब मैंने क्रॉस सेक्शन देखा तो मुझे महसूस हुआ, मुझे पता चला कि यहाँ पे आपके पास में जब पेड़ को हमने देखा तो इससे हमें महसूस हुआ कि दो चीजें हमें समझाई जा रही हैं। पहला, आपके पास ये जो एनुअल रिंग है, हर साल पेड़ की उम्र को दर्शाने के लिए कुछ सर्कुलर रिंग हर साल पेड़ के चारों तरफ ऐड हो जाती हैं और उन्हें हम लोग बोलते हैं क्या, these are the medullary rays बोलते हैं, sorry these are the annual rings, okay. अब इन एनुअल रिंग को बांध के रखने वाली जो आपके पास में रेज होती हैं, रेसे होते हैं, और इनको बोलते क्या है बेटा, ये आपके रेडियल फाइबर्स हैं। क्या है बेटा, रेडियल फाइबर। अब कोई समझने की कोशिश करे कि रेडियल फाइबर इनको क्यों बोलते हैं, क्योंकि देखो किसी भी सर्कुलर चीज का जो रेडियस होता है वो इस डायरेक्शन में होता है।
और इसी डायरेक्शन में ये आप लोगों को यहाँ पे कुछ इस तरीके की रिंग दिखाई दे रही है, इसलिए हम इसको रेडियल फाइबर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जो कॉनिफर ट्रीज होते हैं ना, इनके अंदर जो एनुअल रिंग्स होती हैं ये तो स्पष्ट दिखाई देती हैं, ये जब आप देखोगे पेड़ में। और जब इनडिस्टिंक्ट मेडुलरी रिंग की रेज की बात करूंगा तो मेडुलरी रेज जो होती है ये अस्पष्ट दिखाई देती है, मतलब ये जो पिंक वाली है ये स्पष्ट दिखाई नहीं देंगी, लेकिन जो आप लोगों की ये जो एनुअल रिंग्स हैं ये आप लोगों को ये जो ग्रीन कलर के रिंग्स हैं ये एकदम क्लियर दिखाई देंगी। अब सेम इसके मैं एग्जाम्पल्स की बात करूं तो इसके एग्जाम्पल तो काफी सारे हैं, जैसे कि <coughs> चीर, देवदार, spruce, eucalyptus and very important, ये सारे टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन इसको याद करने की मैंने एक ट्रिक बता रखी है जो कि एग्जाम में ज्यादातर पूछी जाती है, और वो ट्रिक है आपके पास सीडीएस। जैसे सीडीएस का एग्जाम होता है ना, तो सीडीएस के एग्जाम की तरह मैंने आपको बता रखा है, ये तीन क्वेश्चंस आपके बहुत पूछे जाते हैं। चलो कमेंट बॉक्स के अंदर सभी लोग ना बेटा सीडीएस एक बार जरूर लिख देंगे। सीडीएस का मतलब होता है बेटा चीर, देवदार और स्प्रूस। क्या लिख देंगे बेटा? इसका नाम लिख देंगे आप लोग चीर, देवदार और स्प्रूस, <clears throat> सीडीएस। इसके अलावा यूकेलिप्टस भी इसी का एग्जाम्पल होता है। आगे बढ़ेंगे बेटा डेसिडियस पेड़ की तरफ। अब देखो डेसिडियस पेड़ में आपको हार्डवुड या पतझड़ी पेड़ प्राप्त होंगे। ये आप अपनी पत्तियों को एक मौसम आने पर बेटा गिरा देते हैं। क्या करते हैं, ये वाले जो पेड़ होते हैं ये पेड़ अपनी पत्तियों को एक मौसम आने पर गिरा देते हैं, झड़ा देते हैं, ठीक है, सूख जाते हैं एक तरफ। तो अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि इन पेड़ों में उल्टा हो जाएगा, इनडिस्टिंक्ट मतलब अस्पष्ट एनुअल रिंग और डिस्टिंक्ट मेडुलरी रेज। मतलब इसके अंदर क्या होगा, जो आपकी मेडुलरी रेज होती हैं वो तो क्लियर दिखेंगी, लेकिन जो आपकी एनुअल रिंग्स हैं वो आपकी क्लियर नहीं दिखाई देंगी। नेक्स्ट पॉइंट, टिम्बर जो यहां से प्राप्त होता है वो हार्ड लकड़ी, आपको हार्ड और हार्ड हैवी और स्ट्रॉन्ग लकड़ी प्राप्त होती है। इसके भी एग्जांपल्स होते हैं और इसके एग्जांपल याद करने के लिए मैंने आपको एक ट्रिक बता रखी है जिसका नाम है बेटा बॉस। बॉस का मतलब क्या हुआ, B O double S. B का मतलब है बबूल, ओ का मतलब है ओक, एस का मतलब है शीशम, एस का मतलब है शाल, ठीक है। हालांकि इसके अलावा भी और एग्जांपल होते हैं जैसे कि मैंगो हो गया, टीक हो गया, जैसे आप लिखा हुआ है साल, ओक, बबूल, शीशम, फिर टीक, मैंगो, ईटीसी, ये सभी इसके एग्जांपल हैं। लेकिन इसके एग्जांपल क्या लिखेंगे, बॉस। तो चलो कमेंट बॉक्स के अंदर सभी लोग लिख देंगे बॉस, इसका एक एग्जांपल होगा। <coughs> हुकुम का इक्का बॉस, ठीक है, याद हो गया बेटा। अभी देखो मैं आप लोगों को ना एक बढ़िया चीज बताता हूं, इन दोनों इन दोनों चीजों का मैं आप लोगों को अभी एक डिफरेंस समझा देता हूं। <clears throat> देखिए एक तरफ मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे कॉनिफर ट्रीज, एक तरफ लिखा हुआ है डेसिडियस और एक तरफ लिखा हुआ है इनके पैरामीटर्स, ठीक है बेटा, एक तरफ लिखा हुआ है इनके पैरामीटर। अब देखिए <clears throat> सबसे पहले लकड़ी की बात करूंगा, तो अभी बहुत देर से हम लोग बात कर रहे हैं कि जो वुड होती है सर वो आपके पास यहाँ पे सॉफ्ट मिलती है और यहाँ पे आपके पास में जो वुड है वो हार्ड वुड मिलती है डेसिडियस के अंदर। अब देखो एक चीज और, यहाँ पे शुरू में हमने बात करी थी कि एनुअल रिंग्स आपके पास में डिस्टिंक्ट होती है, यहाँ पे इनडिस्टिंक्ट, यहाँ पे स्पष्ट दिखाई देती है, यहाँ पे नहीं दिखाई देती। देखो एक बार हमने पढ़ा था, यहाँ पे डिस्टिंक्ट एनुअल रिंग होती है, यहाँ पे इनडिस्टिंक्ट एनुअल रिंग, यहाँ पे इनडिस्टिंक्ट मेडुलरी रेज, यहाँ पे डिस्टिंक्ट मेडुलरी, मतलब टोटली उल्टा है। तो यहाँ पे मेडुलरी रेज की बात करूंगा तो ये आपकी इनडिस्टिंक्ट होती है, ये आपकी डिस्टिंक्ट होती है। उसके बाद अब देखो एक चीज सिंपल सी समझो। <clears throat> पहली बात तो हमने अभी क्या कहा था कि यहां से हमें डार्क, यहां से हमें हार्ड लकड़ी प्राप्त होती है और यहां से सॉफ्ट लकड़ी। एक चीज को दिमाग में बैठा लो, जो सॉफ्ट लकड़ी होती है, सॉफ्ट लकड़ी उसकी डेंसिटी कैसी होगी, कम होगी। जो हार्ड लकड़ी है उसकी डेंसिटी कैसी होगी, <clears throat> ज्यादा होगी। जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है उसका वजन कैसा होता है, ज्यादा होता है। जिसकी डेंसिटी कम होती है उसका वजन कैसा होता है, हल्का होता है। एक और सुनिए, जिसकी जिसकी डेंसिटी कम होती है वो कैसी होती है, लाइट कलर की होती है। जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है वो कैसे कलर की होती है बेटा, डार्क कलर की होती है। एक और चीज, जिसकी डेंसिटी आपके पास में कम होती है मतलब उसके पार्टिकल कैसे हैं बेटा, दूर दूर हैं, तो उस जगह पर आपके पास में जो फायर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी होंगी वो पुअर होंगी। जिसका आपके पास में पार्टिकल पास पास में है मतलब उसके अंदर कॉम्पैक्टनेस ज्यादा है, तो उस जगह पर टेम्परेचर बढ़ाने पर उनको बॉन्ड को टूटने में ज्यादा टाइम लगेगा, मतलब ये आपके ज्यादा आपके पास जो फायर रेजिस्टेंस होंगी वो कैसी होंगी, ज्यादा होंगी। तो इसका मतलब तुक्का नहीं मानना, ठीक है। <coughs> ओके सर कमाल, आपकी वीडियो बहुत दिनों से मिस कर रहा था, from Pakistan. Thank you so much भाई, थैंक यू सो मच, और पढ़ते रहो भाई इसी तरीके से। चलिए बहुत अच्छा लगा भाई कि पाकिस्तान तक हमारी वीडियो जा रही है और बहुत अच्छा लगा भाई सुन के, ये चीजें तो बड़ी अच्छी लगती हैं यार। <clears throat> चलिए आगे बढ़े बेटा, तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। तो फाइनली हमने देखो कितना सिस्टमेटिक वे में एक एक चीज को समझा है कि भाई टिम्बर क्या होता है, इसके कितने पार्ट्स होते हैं, standing timber, rough timber, converted timber क्या होता है। देन उसके बाद आपको टिम्बर शब्द कहां से आया, टिम्बर कहां कहां यूज किया जाता है, क्यों हम इसको टिम्बर बोल रहे हैं, और 600 एम से ज्यादा डाया वाले <clears throat> पेड़ों का इस्तेमाल ही <clears throat> हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, पेड़ों का इस्तेमाल ही हम लोग कहां पे करते हैं, टिम्बर के अंदर यूज करते हैं, ठीक है, एज अ टिम्बर यूज करते हैं। फिर आपको तीनों चीजें बता दी। देन उसके बाद मैंने एक्सप्लेन किया कि इसका केमिकल कंपोजिशन क्या है। उसके बाद इसके क्लासिफिकेशन में हमने एक्सोजीनियस एंडोजीनियस को पढ़ा, और उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आपका कॉनिफर और डेसिडियस। उसके बाद में आपको बताया एक्सोजीनियस पेड़ क्या होते हैं, एक्सोजीनियस पेड़ की क्या खासियत है और ये कितने टाइप के होते हैं, दोनों के एग्जाम्पल और दोनों के बीच का डिफरेंस, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना भाई, सुनना इस बात को, जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना, ये आपको मैंने अभी यहाँ पे करा दिया। लेकिन अब एक और पार्ट बचा जिसका नाम है एंडोजीनस ट्रीज। शुरू में मैंने बताया था कि इनका इस्तेमाल हम लोग ज्यादा नहीं करते हैं, पेड़ों के, इन पेड़ों का इस्तेमाल हम लोग ज्यादा नहीं करते हैं। तो क्या लिखा हुआ है इस जगह पे, <coughs> these trees grows inside itself, ऐसे पेड़ जो कि अंदर की तरफ ग्रो करते हैं, ऐसे पेड़ जो कि अंदर की तरफ ग्रो करेंगे, ध्यान से सुनिएगा बेटा, ऐसे पेड़ जो कि अंदर की तरफ ग्रो करते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं बेटा एंडोजीनस ट्रीज। क्या कहेंगे? ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ अंदर की तरफ होगी उनको हम लोग एंडोजीनस ट्रीज के नाम से जानेंगे। जैसे example bamboo, cane, palm, date, coconut, banana, ये सभी क्या है बेटा, these all are known as the endogenous trees. इनकी पेड़ की ग्रोथ कहां होगी बेटा, अंदर की तरफ पेड़ की ग्रोथ होगी। ओके, अब एक चीज ध्यान रखिए, क्या लिखा हुआ है, only bamboo is used for construction purpose in the scaffolding, form work, form work वगैरह में, स्कैफोल्डिंग में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ बैम्बू का इस्तेमाल करते हैं, बाकी किसी का इस्तेमाल हम लोग यहाँ पे नहीं करते हैं। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है बेटा, क्लियर है? ओके, ओके, चलिए एक बार अगर सर आप बहुत जल्दी में हैं क्या, क्या हुआ बाबू, कहा इतना परेशान हो रहे हो भाई? हाँ जल्दी से बताइए क्या इतना परेशान हो रहे हो। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अब देखो क्या होता है, एग्जाम में ना आप लोगों से पूछा जाता है टिम्बर का क्लासिफिकेशन। आप लोगों ने देखा होगा दो चीजों के आधार पर टिम्बर के क्लासिफिकेशन को समझा जाता है। पहला क्लासिफिकेशन है बेटा मॉडुलस ऑफ द इलास्टिसिटी के आधार पर। आई होप आप लोगों ने क्वेश्चन जरूर देखा होगा। और दूसरा पार्ट होता है बेटा ड्यूरेबिलिटी के आधार पर। किसके आधार पर? ड्यूरेबिलिटी के आधार पर। तो सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूंगा मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के आधार पर हम लोग कितने टाइप से क्लासिफाइड करते हैं एक टिम्बर को, तो तीन तरीके होते हैं आपके पास, तीन क्लास होती है, ग्रुप ए, ग्रुप बी और आपके पास में है ग्रुप सी। ठीक है, अब देखिए group A, group B, group C, मतलब सबसे पहले देखेंगे इस ग्रुप सी से देखें जिनकी मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी मतलब ई की जो वैल्यू होती है आपके पास में बेंडिंग के अंदर <clears throat> वो 5.6 किलोन्यूटन पर एमएम स्क्वायर से अगर ऊपर हो, मतलब इसकी जो ई की वैल्यू है वो 5.6 किलोन्यूटन पर एमएम स्क्वायर से कैसी है, ज्यादा है। केपीए किलो किल, आप बोल सकते हो मेगा पास्कल की जगह पे किलो एमपीए की फॉर्म में लिख सकते हो, या फिर सीधा सीधा इसको किलोन्यूटन पर एमएम स्क्वायर की फॉर्म में इसको लिख सकते हो। ठीक है, अभी देखो इसकी वैल्यू मैंने आपको क्या बताया, अगर इसके पास में ई की जो वैल्यू है, E in the bending, modulus of elasticity in the bending के केस में अगर इसकी वैल्यू 5.6 किलोन्यूटन पर, पर एमएम स्क्वायर से ज्यादा होगी तो ये आपके पास ग्रुप सी में क्लासिफाइड होगा। अगर यही वैल्यू आप लोगों की कहां से कहां बेटा 9.8 से और 12.5 के बीच में होगी तो उसे हम लोग बोलेंगे ग्रुप बी, और 12.5 किलोन्यूटन पर एमएम स्क्वायर से ज्यादा। अच्छा, इसको हम लोग ये भी ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि अगर 5.6 <clears throat> यहां लिखा हुआ है 5.6 से लेकर के किलोन्यूटन, ऐसे भी बोल सकते हैं इसको, से लेकर के 9.8 किलोन्यूटन पर एमएम स्क्वायर तक होगी तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, यहां तक। ठीक है, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, या फिर ऐसे बोल दीजिए ई की जो वैल्यू है इन दोनों के बीच में, इससे कम लेकिन इससे आपके पास में ज्यादा, तो उस केस में हम लोग ये बोल देंगे अगर 9.8 से ज्यादा लेकिन 12.5 से कम होगी तो उसको ग्रुप बी, और अगर आपके पास में 12.5 किलोन्यूटन पर एमएम स्क्वायर से आपके पास में ज्यादा होगी तो उसे हम लोग बोलेंगे ग्रुप सी। आई होप आप लोगों को बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, चलिए क्लियर समझ में आ गया बेटा। ओके, <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे और नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन भी करेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट है बेटा आपके पास में दैट इज द ड्यूरेबिलिटी. तो दो तरीके हैं इसको हम लोग क्लासीफाई करते हैं, पहला मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के आधार पर, दूसरा ड्यूरेबिलिटी के आधार पर। तो जब ड्यूरेबिलिटी के आधार पर हम लोग देखते हैं तो ड्यूरेबिलिटी के आधार पर आपके पास तीन तरीके से इसको क्लासीफाई करते हैं। मतलब ऐसे पेड़, ऐसे पेड़ जिनकी, ऐसे पेड़ जिनकी average life less than sixty month, less than sixty month का मतलब हो गया आपके पास में पांच साल से कम है। ठीक है, पांच साल से कैसी है, अगर कम है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लो ड्यूरेबिलिटी टिम्बर बोलेंगे। अगर किसी भी, अगर आपके पास में जो आपका पेड़ है, अगर किसी भी पेड़ की जो एवरेज लाइफ है वो आपके पास कैसी होगी बेटा, यहां पे लिखा हुआ है कि पांच साल से तो ज्यादा <clears throat> लेकिन 10 साल, लेकिन आपके पास लिखा हुआ है 112, मतलब 10 साल तक, तो लिखा हुआ है 5 साल से लेकर के और 10 इयर्स तक होगी, तो उसको हम लोग बोलेंगे आपके पास में मॉडरेट ड्यूरेबल। और अगर आपके पास किसी पेड़ की एज 10 इयर्स और अबव होगी, 10 इयर्स और अबव, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, that is the, that is the high durable timber. ये क्वेश्चन बेटा एग्जाम में आ चुके हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके। ठीक है, चलो ये समझ में आ गया बेटा। तो ये चीज ध्यान रखिएगा बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है आपके पास में, ये रिवीजन करने के बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। क्या है बेटा, ये रिवीजन करने के बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनको आपको एग्जाम, एग्जाम टाइम में इनको जरूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि गिने चुने क्वेश्चन है वही पूछे जाएंगे आप लोगों से, जो आप लोगों को मैं बता रहा हूं यहाँ से। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उन्हीं के ऊपर हम लोग सिर्फ डिस्कशन करेंगे इस पूरे चैप्टर के अंदर। अभी देखो मैं आप लोगों को एक नई चीज बताता हूँ, ये तो हमें क्लियर हो गया। अब हमारा ये मतलब समझ में आ गया आप लोगों को, क्लासिफिकेशन समझ में आ गया, यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा एग्जाम के अंदर। उसके बाद देखना, उसके बाद देखना बेटा क्या आएगा आपके पास में, दैट इज द, <clears throat> ये आपके पास आ गया cross section of the timber. अब मैं आपको cross section of the timber को समझाता हूं, मतलब जब पेड़ को काटते हैं तो वो कैसा दिखाई देता है। देखिएगा बेटा एक बार ध्यान से समझने की इसको कोशिश कीजिएगा। Just one minute, <clears throat> just one minute भाई, एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट, <clears throat> एक मिनट रुकिएगा, ठीक है। हाँ अभी देखिए बेटा, आ जाओ, अभी देखना बेटा, इस पे ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। तो मैं यहाँ पे आपको टिम्बर का क्रॉस सेक्शन बनाना सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, टिम्बर का एक क्रॉस सेक्शन बनाते हैं। तो ये मैंने बनाया, इसका सबसे आंतरिक पार्ट, सबसे अंदर का पार्ट मैंने बनाया, ठीक है, जिसे पिथिया मेडुला हम लोग बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा, इसे हम लोग पिथिया मेडुला बोलेंगे। इसके बाद क्या होगा, एक और पार्ट मैंने इसके बाहर बनाया और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसका हर्ट बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसका, इसका हम लोग बोलेंगे इसको हर्ट। और इसके बाद में हम लोग एक और पार्ट बनाएंगे इसका, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, हर्ट नहीं, इसका खाना बोलेंगे, मतलब भोजन इसका। इसके बाद एक और पार्ट बनाएंगे, उसको क्या बोलेंगे, इसका स्टोरेज टैंक बोलेंगे, मतलब ये खाने को इकट्ठा कहां पर करेगा, ये हम लोग यहाँ पे देखना चाहते हैं। ओके डन, ठीक है। उसके बाद में एक और पार्ट यहाँ पे बनेगा और उसे हम लोग बोलेंगे, जस्ट वन मिनट, एक बार इसको सही रख दें, हाँ ठीक है। उसके बाद एक और पार्ट बनेगा इसका और उसको हम लोग बोलेंगे बार्क। अब थोड़ा ध्यान से समझना क्योंकि इंपॉर्टेंट है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी सारे क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं। देखिए बेटा ध्यान से समझिएगा कि सबसे पहले तो <clears throat> सबसे पहले तो इसके कुछ पार्ट्स होते हैं। अब इन पार्ट्स के लिए पहले तो आप लोग एक टॉपिक याद रखें और इसका नाम होता है आपके पास में दैट इज, क्या नाम होता है बेटा, पीएच स्केल। क्या नाम होता है बेटा, पीएच स्केल, पीएच स्केल, ठीक है बेटा, पीएच स्केल से आप लोग याद रखिए इस चीज को। अब कैसे होगा देखिए, सबसे पहले जो अंदर का, सबसे अंदर का जो डार्केस्ट पार्ट होता है, इसको बोलते हैं बेटा, इसको बोलते हैं हम लोग पिथिया मेडुला। क्या बोलते हैं, पिथिया मेडुला।
पिथिया मेडुला इसको बोलते हैं। इसको देख सकते हैं आप लोग पी मतलब पिथिया मेडुला, ठीक है। यहाँ ध्यान रखिएगा, यहां से क्वेश्चन बनता है direct, inner most, inner most darkest central part, ठीक है, डार्केस्ट सेंट्रल पार्ट पूछा जाता है, अलग अलग नामों से पूछा जाता है। Inner most darkest central part, अंदर का सबसे गहरे कलर का जो सबसे आंतरिक पार्ट होता है, सबसे अंदरूनी जो हिस्सा होता है, इसमें हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसमें हम लोग बोलते हैं inner most darkest central part, इसे हम लोग पिथिया मेडुला के नाम से जानते हैं। अब दूसरा पॉइंट सुनेंगे बेटा। <clears throat> दूसरा पॉइंट यहाँ पे होता है दैट इज द हार्टवुड। <clears throat> क्या होता है? Second point is the, second point is the heartwood, ठीक है, हार्टवुड। हार्टवुड क्या होता है? हार्टवुड आप लोग ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे इसकी अगर डेफिनेशन है, आपसे कोई पूछ ले इसका एक्सप्लेनेशन, तो एक्सप्लेनेशन बताओगे कि लेयर सराउंडेड, लेयर अराउंड या लेयर अराउंड पिथ, पिथ के चारों तरफ जो आपकी लेयर होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, हार्टवुड बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में तीसरा जो पॉइंट आप लोगों को ये दिख रहा होगा, तीसरे पॉइंट को मैं बना भी देता हूं एक बार। ये जो पॉइंट, ये दो पॉइंट हो गए, तीसरा पॉइंट आपके पास जो दिखेगा उसे हम लोग बोलेंगे खाना। मतलब इसमें क्या होता है, पेड़ के अंदर भी भोजन के रूप में एक लेयर होती है और इसे हम लोग बोलते हैं बेटा दैट इज द सैपवुड। क्या बोलेंगे इसे हम लोग सैपवुड के नाम से जानेंगे। तो दिस इज सैपवुड। क्या होगी बेटा, this will be the sapwood. इसे हम लोग सैपवुड का नाम देंगे। <clears throat> सैपवुड, सैपवुड क्या होता है आपके पास में, सैपवुड क्या होता है, फूड फॉर ट्री, पेड़ का जो भोजन होता है ट्री, उसको हम लोग बोलेंगे, ठीक है। और एक चीज और लिख रहा हूं, active participate, active participate, active participate in growth, active participate in growth. पेड़ की जो ग्रोथ होती है ना, उसके अंदर मुख्य भूमिका निभाने का जो काम है वो आपके पास सैपवुड का है। तो सैपवुड के बारे में चीजें याद रखनी है आप लोगों को। नेक्स्ट पॉइंट मैं आप लोगों को बताता हूं बेटा। <coughs> नेक्स्ट पॉइंट जो है आपके पास <coughs> that is the cambium layer. अच्छा, ये कैम्बियम लेयर क्या करती है सर? तो जो खाना अभी तक स्टोर करके रखा हुआ है, जो खाना अभी तक सैपवुड में कन्वर्ट नहीं हुआ है, ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या बोला, एक होता है सैप, सैपवुड जो कि खाना बनाती, खाना का काम करती है, खाने या भोजन के रूप में इस्तेमाल होती है। लेकिन यहां पे <coughs> सॉरी मेरी आवाज के लिए आप लोगों को पहले ही बोल देता हूं, क्योंकि मैं शुरू में बोला भी था कि प्लीज इसका बुरा मत मानिएगा, मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं बेटा इसको, इसको बोलते हैं कैम्बियम लेयर। अब देखिए ये जो कैम्बियम लेयर है आपके पास, ये जो कैम्बियम लेयर है बेटा, ये कैम्बियम लेयर आप लोगों को मैं बताऊं तो एक कैम्बियम लेयर जो होती है एग्जाम में पूछा जाता है कहां पर होती है, तो आप बताओगे। देखो पहले इसका नाम बता देता हूं, ये वाले पार्ट का नाम क्या है। देखो इसको हम लोग बोलते हैं एक्चुअली में बार्क। ये वाला जो बाहर का लेयर, देखो इसको ऐसे बनाता हूं मैं, <clears throat> ये जो बनाया ना मैंने पार्ट, आपने देखा होगा पेड़ की छाल होती है, पेड़ की छाल समझते हो, जैसे नीम का पेड़ सभी ने देखा होगा, तो नीम के पेड़ में आप लोगों ने देखा होगा बाहर की तरफ आउटर शेल होता है एक ब्लैक से कलर का, उसकी छाल होती है, देखा है आप लोगों ने। तो उसी को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, बार्क बोलते हैं। अब बार्क के दो हिस्से हो गए, एक आपके पास में हो गया आउटर बार्क, एक आपके पास में हो गया आउटर बार्क, और ये आपके पास में जो दूसरा है इसे हम लोग बोलते हैं इनर बार्क। <clears throat> ये जो पार्ट है इसको बोलते हैं inner bark. तो आपसे कोई पूछे कि भाई ये जो कैम्बियम लेयर है ये किन किन दो लेयर के बीच में है, ठीक है, ये आपसे पूछ सकता है। तो आप इसमें बताओगे कि जो कैम्बियम लेयर होती है वो कहां पर होती है, पूछेगा आप लोगों से, तो बताएंगे कि जो कैम्बियम लेयर होती है वो आपकी between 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 sapwood and sapwood and and inner bark. तो ये आपकी सैपवुड और इनर बार्क के बीच में, इनर बार्क के बीच में जो आपकी लेयर होती है, देखो बेटा इनर बार्क और सैपवुड, ये इनर बार्क है और ये सैपवुड है। सैपवुड और इनर बार्क के बीच में जो लेयर होती है, या फिर डायरेक्टली बार्क भी बोल सकते हो, इनर बार्क या बार्क के बीच में जो लेयर होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is known as the cambium layer. उसे हम लोग क्या बोलेंगे, कैम्बियम लेयर बोलेंगे। ओके, अब देखो <clears throat> ये जो आउटर बार्क है, इनर बार्क है, ये क्या काम आता है, ये क्या करता है, protect tree from the atmospheric effect. ठीक है, तो इसका ये क्या काम आएगा, ये आपके पास प्रोटेक्ट करेगा, protect the timber, protect the timber from atmospheric effect, जो आपके एटमॉस्फेरिक इफेक्ट होंगे, ठीक है, धूप, गर्मी, सर्दी, एसिड वगैरह और इन चीजों से क्या करेगा, टिम्बर को बचाएगा। ठीक है, तो आपने देखा होगा पेड़ के, हर पेड़ के चारों तरफ, अब तुम बोलोगे कि सर वो ब्लैक ब्लैक कलर की, हाँ बेटा ब्लैक ब्लैक कलर की, लेकिन तो सर वो क्या सारे पेड़ों में ब्लैक ब्लैक कलर की होगी? नहीं, आप लोगों ने बहुत सारे पेड़ देखे होंगे बेटा जिनके अंदर बाहर आपके एक बार किसी के, किसी के अंदर वो ब्राउन कलर का होता है, किसी के बाहर आउटर सेल जो होता है आपके पास वो ब्लैक कलर का होता है, किसी के बाहर आउटर सेल जो होता है वो लगभग व्हाइट कलर का होता है, किसी के अंदर क्रीम कलर का होता है। तो आउटर सेल जो होता है पेड़ का, <clears throat> पेड़ का जो आउटर सेल होता है जो कि इसको मौसम के प्रभावों से बचाता है, उसको हम लोग बार्क कहते हैं, और वो किसी भी कलर का हो सकता है। ठीक है, बात आपको समझ में आई? ये चलो आप लोगों को क्लियर समझ में आ गया होगा कि इसका फाइनल आंसर क्या होगा। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरे साथ में इसको एकदम बराबर इसको समझ पा रहे होंगे और एक भी मेरी क्लास में ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको एक पॉइंट समझ में नहीं आ रहा होगा। ठीक है बेटा, चलिए तो अब आप मेरे साथ इस बात को समझने की कोशिश करें। इसकी जो ट्रिक है, ये आपकी ट्रिक है बेटा, this is the trick to remember. PH scale कैसे याद हुआ सर? देखिए पी मतलब सबसे अंदर पिथ, <clears throat> उसके बाद एच मतलब हार्टवुड, देख सकते हैं आप लोग दूसरा हार्टवुड दिख रहा है। अच्छा, हार्टवुड मैंने आपको बता दिया, layer around the layer around the pith. अब आपसे पूछा जाएगा क्या क्या पूछ सकता है, इनके बारे में सभी को समझने की कोशिश करिए। ओके, देखो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे बताया आप लोगों को कि भाई ये जो अंदर का inner most darkest central part कौन सा होता है, <clears throat> पिथ होता है। ठीक है, और ध्यान रखेंगे कि पिथ को जो वैल्यू होती है हर पेड़ के लिए पिथ का शेप और साइज अलग अलग होता है। तो बताएंगे आप लोग shape and size, shape and shape and size, shape and size different different for different trees, for different trees. आपसे पूछता है कि भाई जो पिथ होता है क्या इसका साइज हमेशा सेम होता है? नहीं, इसका जो साइज होता है वो अलग-अलग पेड़ों के लिए बेटा अलग-अलग होता है। ठीक है, अलग-अलग पेड़ों के लिए अलग-अलग शेप और साइज होता है। और ये सबसे अंदर का डार्केस्ट सेंट्रल पार्ट होता है, सबसे अंदर का inner most darkest central part होता है। ओके, उसके बाद इसके बाद देखिए हर्ट, हेड, हार्टवुड आ गया। हार्टवुड क्या होता है? Layer around the pith. Pith को चारों तरफ से जिस लेयर ने घेर रखा है, ये जो चारों तरफ से जिस लेयर ने घेर रखा है, इसे हम लोग क्या बोल रहे हैं बेटा? This is the pith.
Sorry this is the heartwood. Heartwood के बाद तीसरा पॉइंट कौन सा है, देखो यहाँ पे लिख रहा है आपके पास, दैट इज द सैपवुड। देख सकते हो आप लोग, तीसरी लेयर मैंने बताई थी आपको sapwood, this is the sapwood. Okay, अब इस सैपवुड को ध्यान से देखिए, इसमें मैंने बताया कि सैपवुड जो होता है फूड फॉर द फूड लिखना था यहाँ पे, this is food for tree, ये पेड़ के लिए जो भोजन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is known as the sapwood. अब सैपवुड जो होता है बेटा ये एक्टिवेट पार्ट पार्टिसिपेट लेता है पेड़ की ग्रोथ में। पेड़ की ग्रोथ में मुख्य भूमिका निभाने का जो काम कर रहा है ना बेटा, वो आपके पास कौन कर रहा है, सैपवुड। क्योंकि खाना ही तो बेटा आप लोगों के पेड़ के अंदर असली में जो भोजन है उसको पहुंचाएगा या उसकी ग्रोथ को कंप्लीट करेगा कि नहीं करेगा, तो इसलिए हमने ऐसा बोला। <clears throat> ओके, ये चीज आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट मैंने आपको बताया कि भाई ये जो आपका हार्टवुड होता है कहां पे होता है, तो पिथ के चारों तरफ। फिर आपको मैंने सैपवुड बता दिया। अब इसके बाद आपको बताया cambium layer. Cambium layer, layer कहां पे होती है, between the sapwood and the inner bark. Sapwood और इनर बार्क देख सकते हैं आप लोग। देखो तीसरा आया सैपवुड, चौथा देख सकते हैं आप लोग, ये आपको सैपवुड बता दिया तीसरा वाला पार्ट, चौथा आपके पास में कैम्बियम लेयर। ये चार आपको याद रखने हैं, बाकी पांचवा तो बार्क आपको अपना याद हो जाएगा, ठीक है। तो चार याद हो गए। कैम्बियम लेयर कहां पे होगा, सैपवुड और इनर बार्क के बीच में। ये एक्चुअली कैम्बियम लेयर होती क्या है, तो मतलब जो अभी तक, मतलब ऐसे बोल सकते हैं आप लोग, सैप जो अभी तक <clears throat> जो अभी तक अभी तक सैपवुड में कन्वर्ट नहीं हुआ है, ठीक है। मतलब कैम्बियम लेयर बनी किसकी होती है, कैम्बियम लेयर सैप की बनी होती है, ठीक है। और वो सैप जो अभी तक सैपवुड में कन्वर्ट नहीं हुआ है, सैपवुड में कन्वर्ट नहीं हुआ है, तो ऐसा पार्ट जिसको जो कि अभी तक सैपवुड में कन्वर्ट नहीं हुआ है उसमें हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं कैम्बियम लेयर। आगे जाकर के क्या होता है, ये आपका सैपवुड में कन्वर्ट हो जाता है बेटा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। <clears throat> अब मैं आपको इसको याद करने का एक और तरीका बताता हूं। मैं इसको याद रखता हूं P H S C I O M के नाम से। किस नाम से बेटा, P H S C I O M के नाम से। क्यों? क्योंकि इसमें एक ऐसी चीज है जो अभी भी मिसिंग है और वो चीज मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं, ठीक है। और वो चीज क्या है सर, वो चीज आपके पास में these are the medullary rays. अगर आपको ध्यान हो तो हमने मेडुलरी रेज के बारे में बात करी थी, ठीक है। मेडुलरी रेज के बारे में आपसे बात करी थी, these are the medullary rays. Okay, medullary rays क्या करती है बेटा, पूरे के पूरे टिम्बर सेक्शन के जितने भी आपके पास एनुअल रिंग्स होती है ना, उन सभी को रेडियल डायरेक्शन में बांध के रखने का काम करती है। क्या करती है, उन सभी को रेडियल डायरेक्शन में बांध के रखने का जो काम है वो किसका है बेटा, वो आपके पास में मेडुलरी रेज का, ठीक है। कितना जबरदस्त डायग्राम बना, कितनी चीजें आपके समझ में आई। आई होप आप लोगों के दिमाग में हर एक चीज बहुत ही बढ़िया तरीके से बैठ चुकी होगी अब, है ना, एकदम बैठ चुकी होगी दिमाग में क्या होता है। तो देखो इसका भी एक ट्रिक है मेरे पास में, that is P S C I O M. इस आई का मतलब देखो, पी का मतलब पिथ, एच का मतलब हार्टवुड, एस का मतलब सैपवुड, सी का मतलब आपके पास कैम्बियम लेयर, आई का मतलब इनर बार्क, आई भी लिख सकते हो इसको, ओ का मतलब आउटर बार्क, ओ भी लिख सकते हो, और एम का मतलब है मेडुलरी रेज। तो इसको मैं वैसे कैसे याद रखता हूं, फिजिक्स आईओएम के नाम से याद रखता हूं। <clears throat> किस नाम से याद रखता हूं, फिजिक्स आईओएम के नाम से याद रखता हूं बेटा मैं इसको, फिजिक्स आईओएम के नाम से याद रखता हूं। कमेंट बॉक्स के अंदर बेटा सुपर तरीके का रिस्पॉन्स होना चाहिए अगर आप लोगों को पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आया तो। और मेरी उम्मीद है कि आप लोगों को पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। ये वाला जो cross section of the टिम्बर के बारे में पूछा जाता है आप लोगों से, ठीक है। शानदार तरीके का रिस्पॉन्स होना चाहिए। अगर कमेंट बॉक्स के अंदर अगर आप लोगों के पूरा का पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया है तो जल्दी से बताएंगे बेटा। अगर आप लोगों के पूरा का पूरा टॉपिक समझ में आ गया है तो आप लोग जबरदस्त रिस्पॉन्स देंगे मुझे। कितना आसान था, सही से समझने वाला एक पॉइंट चाहिए। अगर आपने सही से समझ लिया ना किसी चीज को, फिर कोई दिक्कत नहीं आती है बेटा। फिजिक्स आईओएम, फिजिक्स आईओएम भर जाना चाहिए कमेंट बॉक्स, फिजिक्स आईओएम के नाम से बेटा भर जाना चाहिए कमेंट बॉक्स, ठीक है। ये मेन जरूरी है, फिजिक्स आईओएम के नाम से पूरा का पूरा जो चैट बॉक्स है हमारा वो फिल हो जाना चाहिए, वो भर जाना चाहिए, ठीक है। याद रखना है बेटा, यहां से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम के अंदर, ओके। अब ये जो मैंने पढ़ाया है ना, इसी चीज को मैंने आगे एक्सप्लेन किया हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं, इसका मैं नोट्स में दे दूंगा, लेकिन बड़ा मैंने वही रखा है कि इनर मोस्ट सेंट्रल पार्ट होता है, सेल्यूलोज का बना हुआ होता है, डार्केस्ट पार्ट होता है, पेड़ की ग्रोथ में ये कोई भूमिका नहीं निभाता, इसका शेप और साइज जो होता है वो अलग अलग होता है अलग अलग टाइप के पेड़ों के लिए। मैंने सब कुछ बता रखा है। देखो यहाँ पे इसी जगह पे अगर आप ध्यान से देखोगे, मैंने पूरा का पूरा यहाँ पे आपके दिमाग में छाप दिया है इसको, ठीक है, बहुत ही शानदार। <clears throat> उसके बाद में आगे भी लिख रखा है मैंने, हार्टवुड के बारे में लिख रखा है कि ऐसी एनुअल रिंग जिसने पिथ को चारों तरफ से घेर रखा है, ये भी पेड़ की ग्रोथ में कोई भूमिका नहीं निभाती। सैपवुड के बारे में बता दिया, सैप क्या होता है, गाढ़ा तरल पदार्थ होता है। सैप क्या होता है ये पढ़ लीजिए। तो सैप क्या होता है सर, एक गाढ़ा तरल पदार्थ होता है जो कि पेड़ में भोजन के रूप में उपस्थित होता है। इसको मैं क्या करूंगा बेटा, इसको मैं आप लोगों को ना नोट्स के साथ दे भी दूंगा ताकि आप लोग इसको और डिटेल में पढ़ना चाहो तो पढ़ पढ़ सकते हो। यहाँ पे लिखा भी है देखो, take active part in the growth of the tree. देखो यहाँ पे मैंने बताया था active part in the growth of tree, food for the tree इस्तेमाल होता है। देखो तो यहाँ पे मैंने क्लियर कर दिया आप लोगों को, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता पूछा जा सकता है बेटा, ओके। <clears throat> देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एल्बर्नम क्या है, एल्बर्नम किसे कहते हैं? सैपवुड जो होता है उसका दूसरा नाम होता है बेटा एल्बर्नम। क्या बोलते हैं इसको? एल्बर्नम के नाम से हम लोग जानते हैं, और ये आपको याद रखना है। लेकिन अब दो पॉइंट मैं आप लोगों को पढ़ा देता हूं, दो पॉइंट पढ़ लीजिए। मेडुलरी रेस के बारे में अभी तक हमने ज्यादा नहीं सुना ना, तो मेडुलरी रेस के बारे में आप लोगों को बताता हूं अभी। देखिए बेटा क्या लिखा हुआ है, मेडुलरी रेस के बारे में समझने की कोशिश कीजिएगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. यार सॉरी, रेस करिए बेटा इसको, मेडुलरी रिंग नहीं है, मैंने आपको कई बार बोला है, यहाँ पे गलती से टाइप हो गया है, इसको हम लोग मेडुलरी रेस के नाम से जानते हैं बेटा, मेडुलरी रेस के नाम से, not rings, these are medullary rays, right, these are medullary rays के नाम से हम इसको जानते हैं। अभी देखो मेडुलरी रेज क्या होंगे आपके पास में लिखा हुआ है, it is a radial fibre extending from pith to cambium layer are known as the medullary ring, medullary rays, rays, rays है आपका मेडुलरी रेज, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, मेडुलरी रेज बोलेंगे, which binds all the annual rings of the tree. मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेडुलरी रिंग जो होती है आपके, मेडुलरी रेज जो होती है आपके पास में, ये एक रेडियल फाइबर्स होते हैं, और ये रेडियल फाइबर क्या करते हैं, <clears throat> extending from pith to cambium layer. देखो आप डायग्राम में भी देखोगे ना, तो मैंने इनको पिथ से सिर्फ कैम्बियम लेयर तक दौड़ा रखा है, पिथ से लेके कैम्बियम लेयर, बार्क तक नहीं पहुंचा रखा है इसको, ठीक है। पिथ से लेकर के कहां तक है बेटा, पिथ से लेकर के कैम्बियम लेयर तक ही आपके पास में ये जा रही है। तो पिथ से लेकर कैम्बियम लेयर तक जो आपके पास में रेडियल फाइबर्स होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, मेडुलरी रेज बोलते हैं। और ये मेडुलरी रेज क्या करती है, सारी की सारी जो एनुअल रिंग्स होती है ना पेड़ों की, उनको बांध के रखती है, उनको बाइंड करके रखती है। डन। उसके बाद लिखा है कि पेड़ जब आप लोगों का बड़ा होता है ना तो उसके अंदर भोजन का संचारण करने का काम भी मेडुलरी रेज का होता है। लास्ट एक पॉइंट लिखा हुआ है आपके पास में बार्क। बार्क क्या हुआ है आपके पास में, this is the protection cover provided around the cambium layer. Cambium layer के चारों तरफ जो प्रोटेक्शन कवर होता है जो कि पेड़ को एटमॉस्फेरिक इफेक्ट से बचाता है, उसे हम लोग बार्क कहते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो कि इंपॉर्टेंट है, and that is the process of the timber. मतलब टिम्बर के प्रोसेस क्या है। जैसे हम लोग हर चीज के प्रोसेस समझे, चाहे वो ब्रिक था, चाहे वो सीमेंट था, चाहे वो आपके पास स्टोन था। अब हम लोग समझ रहे हैं प्रोसेस ऑफ टिम्बर को। टिम्बर की प्रोसेस क्या होती है, मतलब टिम्बर को हम लोग कैसे प्राप्त करते हैं और कैसे उसका सही तरीके से यूज होता है। तो इसके चार प्रोसेस हैं भाई, चारों प्रोसेस के बारे में ध्यान से सुनेंगे। पहला जो प्रोसेस है आपके पास वो है आपका फॉलिंग ऑफ द ट्री। क्या है बेटा, पहला जो प्रोसेस है आपके पास वो है फॉलिंग ऑफ द ट्री। दूसरा जो प्रोसेस है आपके पास वो है सीजनिंग ऑफ द टिम्बर। तीसरा जो प्रोसेस है आपके पास वो है कन्वर्जन ऑफ द टिम्बर। चौथा जो प्रोसेस है आपके पास वो है प्रिजर्वेशन ऑफ द टिम्बर. क्या है बेटा, preservation of the timber. Done. अभी देखो यहाँ पे ध्यान से समझेंगे <clears throat> इस चीज को, और रुकिए एक मिनट, एक मिनट रुकिएगा, ठीक है एक मिनट बस, इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं क्योंकि ये कोई काम का नहीं लग रहा मुझे, ठीक है। और इनको भी जरूरत आवश्यकता लग नहीं रही मुझे, इनको भी हटा देते हैं ताकि छोटे नोट और शॉर्ट नोट्स मिलेंगे आपको, मतलब कम नोट्स मिलेंगे तो ज्यादा बेहतर आप लोगों के लिए रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं सर। पेड़ की ग्रोथ हम लोग बात करेंगे, पेड़ का प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पेड़ों को हम लोग काटेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, पेड़ों को काटेंगे। पेड़ों को काटने के बाद सीजनिंग ऑफ द टिम्बर, उस पेड़ को सुखाया जाएगा। मैंने आपको पहले ही बताया था सीजनिंग ऑफ द टिम्बर जो होता है आपके पास वो क्या होता है। दूसरा बताया था कन्वर्जन ऑफ द टिम्बर, मतलब पेड़ को प्रॉपर शेप और साइज में कन्वर्ट करने की प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, कन्वर्जन ऑफ द टिम्बर बोलते हैं, या सोइंग, कन्वर्जन भी बोलते हैं, इसकी जगह पे इसको सोइंग ऑफ द टिम्बर के नाम से भी जानते हैं। और लास्ट में बेटा प्रिजर्वेशन। प्रिजर्वेशन का मतलब होता है इसको संरक्षित करना, कीड़े मकोड़े, दीमक वगैरह से, फंगस वगैरह से, या फिर मौसम के प्रभाव, बारिश से, आंधी से या धूप से, इन सारी चीजों से बचा के रखने हैं। हम लोग पेड़ों को बचा के रखते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज, या फायर रेजिस्टेंस हमें बनाना है, हमें इसको सुंदर अपीयरेंस बनानी है, तो इसलिए हम लोग उसको प्रिजर्व करके रखते हैं। तो चार पॉइंट है, चारों के बारे में डिस्कशन करते आइए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करें बेटा, आपके पास फॉलिंग ऑफ ट्रीज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले समझेंगे फॉलिंग ऑफ ट्री क्या होता है। तो देखो जहां से जो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है पेड़ों को कब काटा जाता है। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात आएगी वो ये आएगी कि पेड़ों को कब काटना चाहिए। तो आंसर देंगे आप लोग, पेड़ों को तब काटना चाहिए जब पेड़ आपके प्रॉपर मेच्योर हो जाते हैं। जब पेड़ आपके प्रॉपर मेच्योर हो जाएंगे ना तभी आप उनको काट सकते हैं, ठीक है। जब पेड़ आपके प्रॉपर मेच्योर हो जाते हैं तभी हमें पेड़ों को काटना चाहिए। पहला पॉइंट क्लियर हुआ, <clears throat> ठीक है।
दूसरा, अब पेड़ मैच्योर कब होते हैं, तो मैंने शुरुआत में ही जब चैप्टर ये शुरू किया था तो इस चैप्टर की शुरुआत में ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि पेड़ आपका 50 से 100 साल में प्रॉपर मैच्योर हो जाता है, ठीक है। पेड़ की जो मैच्योरिटी एज मानी गई है वो 50 से 100 साल आपकी मानी गई है, ओके। अब इसकी जो लिख भी रखा है नीचे, optimum age of the tree, optimum age मतलब वो एज जहां पर हम लोग पेड़ को अब काट सकते हैं, उस एज को कितना माना गया है, 50 से 100 साल माना गया है। अब यहाँ पे एक और चीज बताई गई है, या तो पेड़ को तब काटो जब आपका पेड़ प्रॉपर मैच्योर हो चुका है, पहला तरीका। दूसरा तरीका, दूसरा पॉइंट की यहाँ पहली तीन पॉइंट याद कराता हूं। पहला पॉइंट, पेड़ को 50 से 100 साल तक हम लोग काटते हैं, क्यों? क्योंकि 50 से 100 साल में पेड़ आपका मैच्योर हो जाता है। 50 से 100 साल तो एक बड़ा डिफरेंस है, अलग अलग पेड़ों के लिए अलग अलग एज आपकी ऑप्टिमम एज होती है। तीसरा पॉइंट है आपके पास में, ये जो पेड़ होते हैं उसको हम लोग तब काटेंगे जब आपका जो सैप है, सैप का मतलब समझ गए ना, गाढ़ा तरल पदार्थ जो कि भोजन के रूप में उपस्थित होता है, जब वो आपका रेस्ट पोजीशन में आ जाता है, जब आपका सैप आपका रेस्ट पोजीशन में आ जाता है, तब हम क्या करेंगे, तब हम वहां पे बेटा पेड़ को काटेंगे, ठीक है। अब मुद्दा ये आता है <clears throat> कि हिली दो तरीके के पार्ट होते हैं हमारे पास। पहला तो पॉइंट है कि हिली एरियाज में कब काटोगे और दूसरा पॉइंट है प्लेन एरियाज में कब काटोगे। <clears throat> तो देखो, हिली एरियाज में जो फॉलिंग होती है, पेड़ों को जो काटा जाता है वो मिड ऑफ द समर में काटा जाता है। रीजन बिहाइंड दिस, क्योंकि क्योंकि भाई गर्मी के दिनों में, देखो ये मई और जून जो है ना वो इस जगह पे लिखा हुआ है, आप ऐसे समझना, मई और जून यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है। <clears throat> क्यों? क्योंकि विंटर जब होती है ना तो वहां पे रेन अकर होगी, स्नोफॉल हो सकती है, इस कारण से हम लोग क्या करेंगे, मिड मिड समर में हम लोग यानी मई और जून के महीने में काटेंगे, क्योंकि विंटर में बेटा रेन अकर होती है। दूसरा, जो हमारे प्लेन एरियाज होते हैं, जैसे हमारे जो क्षेत्र है, जैसे नॉर्थ रीजन आपका बिहार हो गया, यूपी हो गया, राजस्थान हो गया, इनमें हम लोग जो पेड़ है, पेड़ों को हम लोग सर्दियों में काटते हैं, मिड ऑफ द विंटर। आपने देखा होगा कई लोग बकरी को चराने के लिए, बकरी को खिलाने के लिए चारा ले जाते हैं घरों में, अगर हमारे में पेड़ है तो उसको काट देते हैं, वो देखा है आप लोगों ने, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आपके पास, समर में एक्सेसिव लॉस ऑफ मॉइस्चर होता है। समर में भाई क्या होगा, जो नॉर्थ रीजन है या प्लेन एरिया है उनमें गर्मी बहुत ज्यादा पड़ती है, तो ज्यादा गर्मी होने के कारण से वो जो पेड़ है वो ज्यादा ही सूख जाएगा और ज्यादा सूखने के कारण से उसमें क्रैक होने के चांसेस ज्यादा हैं। इस कारण से हम लोग तब इसको सुखाएंगे जब आप, सॉरी, तब इसको काटेंगे जब आपके पास सर्दियां आ जाएंगी, मिड विंटर। मिड विंटर का मतलब होता है बेटा दिसंबर और जून के महीने में हम इसको काटेंगे। दोनों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि एग्जाम में आप लोगों से डायरेक्टली पूछे जाएंगे। <coughs> उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब देखिए, अब आपको मैं नेक्स्ट पॉइंट बताता हूं कि जब हम लोग सीजनिंग के बारे में, दूसरा पॉइंट हमारे पास में दैट इज द सीजनिंग, ठीक है। Seasoning is very important. Seasoning कैसे करते हैं, देखिए लिखा हुआ है process of drying of the timber. Timber को ड्राई करने की जो प्रोसेस होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग सीजनिंग कहते हैं। टिम्बर को ड्राई करने की जो प्रोसेस है उसे हम लोग सीजनिंग। देखो इसके जो <clears throat> मेथड्स हैं वो नहीं आते एग्जाम में, सिर्फ ये पूछा जाता है नेचुरल और आर्टिफिशियल मेथड क्या होते हैं, सिर्फ उतना पढ़िए। फिर भी आप लोगों को मैं इस वीडियो, इस नोट्स के अंदर ये प्रोवाइड करवा दूंगा कि सीजनिंग के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं, लेकिन आपको उनको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि एग्जाम में ना के बराबर वहां से क्वेश्चन आते हैं, लेकिन जहां से आते हैं वो जरूर पढ़ लीजिए। तो देखिए <clears throat> लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाएगा कि पेड़ में से, पेड़ में से लक, जो आपके पास पानी मौजूद है उसको सुखाने की प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं। तो मैं बोलूंगा इसमें एक क्वेश्चन आएगा आपके पास में, the process of drying of the timber is called the seasoning या process of removing of the sap from the timber is called the seasoning. मतलब कि पेड़ में से सैप को रिमूव करने की जो प्रोसेस होती है, पेड़ को रिमूव करने की जो प्रोसेस होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, ठीक है, <clears throat> उसे हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, उसे हम लोग बोलते हैं सीजनिंग ऑफ द टिम्बर। अब जब पेड़ को बेटा काटा जाता है ना, तो पेड़ को काटते टाइम पेड़ के अंदर, ध्यान से सुनिएगा, पेड़ को जब काटा जाता है तो पेड़ को काटते टाइम पेड़ के अंदर 50% मॉइस्चर कंटेंट होता है। पेड़ को जब काटते हैं तो उसके अंदर बेटा 50% मॉइस्चर कंटेंट मौजूद होता है, और इसको हमें कहां तक लेके जाना होता है, हमें इसको 10 से 12% तक, 10 से 12% तक तक वाटर, वाटर आइडियल माना जाता है। <clears throat> ठीक है बेटा, क्या बोल रहा हूं, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, कमेंट बॉक्स में पूछा जाएगा कि आप पेड़ को, जो टिम्बर होता है उसकी सीजनिंग कब तक करते हो, तो आंसर क्या दोगे, पेड़ की सीजनिंग हम लोग तब तक करते हैं जब तक उसमें 10 से 12% पानी नहीं रह जाता। तो ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट आपसे पूछे कि ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट की वैल्यू कितनी होगी टिम्बर के लिए, तो 10 से 12% होगी। कमेंट बॉक्स के अंदर तुरंत आंसर आ जाना चाहिए बेटा। ये क्वेश्चन एग्जाम में इतनी बार पूछा गया है, ये क्वेश्चन बेटा एग्जाम में <coughs> इतनी बार आप लोगों से पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब देखिए, तो यहां पे आगे बताया गया आप लोगों को कि भाई जो आफ्टर फॉलिंग द ट्री पांच पचास परसेंट पानी मौजूद होता है टिम्बर के अंदर, अब उसको हमें 10 से 12% तक लेके आना है, उसके लिए हम उसको सुखाना पड़ेगा, ठीक है। आगे यहाँ पे बता रखा है कि दो तरीके के आपके सीजनिंग प्रोसेस होते हैं, सॉरी दो तरीके का पानी आपके पेड़ के अंदर मौजूद होता है। पहला जो आपके पास में है या टिम्बर के अंदर मौजूद होता है, पहला फ्री फ्री वाटर और दूसरा है स्ट्रक्चरल वाटर। देखो बेटा, जो फ्री वाटर होता है ना और स्ट्रक्चरल वाटर, दो तरीके के पानी होते हैं। <clears throat> स्ट्रक्चरल वाटर कभी भी रिमूव नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। स्ट्रक्चरल वाटर ऐसे तो मान लो हमारी बॉडी में स्ट्रक्चरल वाटर भी तो है बेटा, हमारी बॉडी में एक स्ट्रक्चरल वाटर भी तो है, भी तो है, तो ऐसे तो नहीं तो पूरा हमारी बॉडी दिन भर सूखेगी, हमें दिन भर पानी के अंदर डूब के रहना पड़ेगा। तो कुछ एक होता है स्ट्रक्चरल वाटर, एक होता है सरफेस वाटर जो हमारे पोर्स पर है। <clears throat> हमारी बॉडी में बहुत छोटे छोटे छिद्र होते हैं, उनके अंदर मॉइस्चर कंटेंट मौजूद होता है। जब इवेपोरेट होता है ना पानी, या हमारी बॉडी में से हाइड्रेट डिहाइड्रेट होता है पानी, तो उन पोर्स में से पानी रिमूव होता है, क्योंकि पोर्स में से जो पानी भरा हुआ है ना उसको कैपिलरी वाटर बोलते हैं, और वो आसानी से क्या कर सकता है, इवेपोरेट हो सकता है। लेकिन जो स्ट्रक्चरल वाटर होता है, जो हमारी वेन्स के अंदर, जो हमारी बॉडी के अंदर, जो हमारे अंदर के जो सिस्टम होता है अपना, उसके अंदर मौजूद है, वो पानी रिमूव नहीं होता, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंटों को याद रखेंगे। तो लिखा हुआ है सीजनिंग जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ फ्री वाटर की होती है, स्ट्रक्चरल वाटर की सीजनिंग नहीं होती है। डन एकदम। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे। <clears throat> देखिए अब होता क्या है, यहाँ पे आपके पास लिखा हुआ है सीजनिंग क्यों की जाती है। एग्जाम में क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। तो पूछा जाएगा आप लोगों से कि भाई सीजनिंग क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्या रीजन है सीजनिंग करने का, कोई स्पेशल रीजन है सीजनिंग करने का। तो यहाँ पे लिखा हुआ है sir to increase the stability of the timber. जो टिम्बर होता है ना उसकी स्टेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए, टिम्बर की लॉन्ग लाइफ के लिए, मतलब टिम्बर की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए, टिम्बर को लंबे समय तक टिकाए रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सीजनिंग। दूसरा, अब सीजनिंग करने से होता क्या है, <clears throat> अब देखो इसका मेन रीजन हमारा नहीं है वेट को रिड्यूस करना, मेन रीजन कभी हो सकता है वेट को रिड्यूस करना, नहीं भाई, हम लोग बाकी के रीजंस को देखेंगे ना तब हमें समझ में आएगा कि वेट रिड्यूस हो गया है अगर हम लोग सीजनिंग कर रहे हैं तो, जिससे हमें क्या होगा, हैंडलिंग करने में आसानी होगी। उस लकड़ी को हम लोग चाहें उस उतनी हाइट पर लेके जा सकते हैं यूज करने के लिए, या किसी बिल्डिंग में लगाने के लिए, या उसको यूज करना, उसको हैंडलिंग करना थोड़ा आसान होता है, ट्रांसपोर्ट करना आसान होता है। ओके, चलिए तो आगे लिखा हुआ है decrease the weight of the timber. इस सीजनिंग करने से जो टिम्बर है उसका वेट डिक्रीज हो जाता है, तो हैंडलिंग आसान होती है। श्रिंकेज जो होता है उसके अंदर सिकुड़ना वगैरह होता है, क्रैक्स वगैरह होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। Next point, for for the preventing the disintegration of the layer. अब देखो <clears throat> जैसे हमारी बॉडी है या कोई भी एक मटेरियल होता है, एक्चुअली में वो लेयर से मिलके बनाना, जैसे मेरा मान लो ये एक आपके पास पार्ट है, लेकिन ये एक्चुअली लेयर से बहुत सारी छोटी छोटी लेयर से मिलकर के तो बना है कोई भी मटेरियल। तो लेयर्स जो होती है ना वो आपकी डिसइंटीग्रेट ना हो जाए, वो डैमेज ना हो जाए, इसको भी रोकने के लिए सीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Next, prevent from the fungus and white ant, दीमक वगैरह और फंगस वगैरह ना लग जाए इसलिए भी सीजनिंग। ध्यान से सुनना बेटा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने लास्ट ईयर एक क्वेश्चन नोट्स के अंदर लिखाया था, वो क्वेश्चन डायरेक्टली 2023 में पूछा गया। पूछता है कि फंगस कब लगता है, किसी भी लकड़ी में फंगस कब लगेगी? तो बेटा किसी भी लकड़ी में फंगस लगेगी जब उसके अंदर 20 से 30% मात्रा में मॉइस्चर कंटेंट मौजूद होगा। क्या होगा बेटा, जब उसके अंदर 20 से 30% मात्रा में मॉइस्चर कंटेंट मौजूद होगा तब उस पेड़ के अंदर फंगस लग जाती है। ठीक है, आगे देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, to increase the stiffness, strength and electric resistance. मतलब स्टिफनेस बढ़ाने के लिए, स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, उसकी फायर रेजिस्टेंस को बढ़ाने के लिए, इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस को बढ़ाने के लिए हम लोग सीजनिंग करते हैं। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखने पड़ेंगे, दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि एग्जाम में आपसे और पूछे जाते हैं। अभी देखो कई बार एग्जाम में कोई पूछता है आप लोगों से कि चलिए हमें आप ये बताइए कि जो मॉइस्चर कंटेंट जो आपके पास सीजनिंग होती है, सीजनिंग के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं, या फिर सीजनिंग को हम लोग कैसे करते हैं, या फिर कहूंगा कि मैं लकड़ी ने कितना पानी एब्जॉर्ब किया इसको आप कैसे पता लगाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है take a sample of timber of size 50 by 50 by 25। हम लोग क्या करते हैं, एक लकड़ी ले लेते हैं और उस लकड़ी को <clears throat> ध्यान से सुनना, एक लकड़ी हम लोग ले लेते हैं और उस लकड़ी को हम लोग 50 बाई 50 बाई 25 एमएम के एक टुकड़े में काट लेते हैं। ठीक है, काट लिया, प्रॉपर शेप और साइज देके। अब हमने क्या किया, जो आपके पास ये लकड़ी का टुकड़ा है ना, इसका हमने वेट निकाल लिया और उस वेट को मैंने बोल दिया that is the W one. उसका जो वेट है वो कितना है बेटा, डब्ल्यू वन वेट है उसका।
उसके बाद हमने इसको ओवन ड्राई कर लिया, क्या कर लिया, पूरी तरीके से सुखा लिया, पूरी तरीके से सुखा लिया 103 प्लस माइनस 2 डिग्री सेल्सियस के ऊपर। पूरी तरीके से सुखाने के बाद <clears throat> हमने इसको वापस से क्या किया, इसका मेजरमेंट किया, इसका वेट मेजर किया वापस से, ठीक है। अब देखो मैं मान लिया कि कोई लकड़ी थी, ये आपका लकड़ी का एक टुकड़ा है। अब ये लकड़ी पेड़ से जब काटी गई होगी उसको प्रॉपर शेप और साइज दी गई 50 बाई 50, मैं मान लेता हूं कि 50 बाई 50 ऐसे होगा आपके पास में, ये 50 बाई 50 और आपके पास ये 25 ऐसे हो गया, ठीक है। तो 50 बाई 50 बाई 25 का कोई टुकड़ा था। अब मैंने मान लिया इसके अंदर ना 50% मॉइस्चर कंटेंट होगा, मतलब जितना भी मॉइस्चर कंटेंट होगा, तो जब मैं W1 करूंगा तो W1 कैसा होगा, ज्यादा होगा क्योंकि इसमें पानी मौजूद है। फिर जब इसको हम लोग ओवन ड्राई करेंगे, क्या करेंगे, ओवन ड्राई करेंगे, तो ओवन ड्राई करने के बाद ये, इसके बाद क्या होगा, इसका जो वेट हो जाएगा वो कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। आप बोलेंगे सब बिल्कुल सही बात है। अब अगर मुझे ये पता लगाना हो कि इसमें कितना परसेंटेज मॉइस्चर कंटेंट मौजूद था, तो मैं कैसे पता लगाऊंगा? भाई जो भारी है उसको पहले रखूंगा, तो भारी कौन सा है, W1। इसमें से जो पानी निकल गया वो कैसे पता चलेगा, W2 को माइनस कर दीजिए। और मुझे ये कैसे पता चलेगा कि आपके पास इसने कितना पानी सोखा, तो W2 कौन सी कंडीशन है, वो कंडीशन है जिसमें सूखा हुआ है। तो सूखा हुआ है तो हम लोग बताएंगे भाई सूखे हुई लकड़ी। अब तुम सोचते हो कई बार सर हम लोग यहाँ पे W1 रखना चाहिए हमें कायदे से, कायदे से सर हमें यहाँ पे W1 रखना चाहिए। आप लोगों के विचार में तो यही आ रहा होगा ना दिमाग में कि सर हमें यहाँ पे W1 रखना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है बेटा। <clears throat> हम W2 इसलिए रख रहे हैं ताकि हम ये बता पाए कि सूखी लकड़ी में उसके W2 वेट के अकॉर्डिंग, मतलब सूखी जो लकड़ी थी तो सूखी हुई लकड़ी के कारण से आपने आपकी उस लकड़ी में कितना पानी है मौजूद, तो W1 minus W2 upon W2 किया गया इंटू हंड्रेड किया गया। बाद में कहीं सोचो कि सर ये W2 क्यों हुआ है तो W1 होना चाहिए, तो ये चीज बेटा आपके दिमाग में भरपूर मात्रा में जानी चाहिए, गई होगी। चलिए अब यहाँ पे फाइनली लिखा हुआ है seasoning is done until the moisture content in the timber is 10 to 12%। Seasoning तब तक की जाती है बेटा जब तक कि उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट कितना ना हो जाए, आपके पास में 10 से 12% तक ना रह जाए, तब तक हम लोग क्या करते हैं बेटा, सीजनिंग करते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात का। अब देखो <clears throat> नेक्स्ट एक और पॉइंट मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। अब लिखा है कि मेथड ऑफ सीजनिंग, सीजनिंग के कितने मेथड होते हैं, तो लिखा हुआ है इसमें सीजनिंग के बेटा कितने मेथड्स होते हैं, टोटल आपके दो मेथड्स होते हैं। पहला आपके पास नेचुरल मेथड होता है, दूसरा आपके पास में होता है आर्टिफिशियल मेथड। कितने मेथड है, दो मेथड है, एक आपके पास में बेटा नेचुरल मेथड, दूसरा आपके पास में आर्टिफिशियल मेथड। अभी देखेंगे नेचुरल सीजनिंग आपके पास में क्या है। पहली बात है टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। मैं सिंपल तरीका आपको बता देता हूँ। लकड़ी को आपने काटा, <clears throat> काट के आप लोग ले आए मैदानों में, मैदानों में लाने के बाद उसको डाल दिया खुले मैदानों में। लकड़ी के जो लोग लॉग होते हैं, लॉग समझते हो आप लोग, लॉग मतलब जो लकड़ी के, देखो ऐसे लकड़ी थी, एक पेड़ था, उसमें शाखाएं थी, उसके अंदर आपके पास में पत्तियां वत्तियां सब कुछ होगा, ठीक है, और जड़ें भी होंगी। अब पेड़ को आपने क्या किया, काटा, <clears throat> तो पेड़ का सिर्फ कौन सा वाला हिस्सा, <clears throat> पेड़ का यहां से लेकर के और ये वाला जो हिस्सा है, मतलब ये जो हिस्सा आपके पास में है, इसे बेटा हम लोग बोलते हैं स्टेम या लॉग। क्या बोलते हैं? स्टेम या लॉग। तो हम लोग क्या करते हैं कि भाई यहाँ पे हम लोग इस लॉग को डायरेक्टली खुले मैदानों में पटक देते हैं। क्या करते हैं बेटा, इस लॉग को हम लोग बेटा क्या करते हैं, खुले मैदान जो होते हैं उन खुले मैदानों में डायरेक्टली हम लोग यूं ही डाल देते हैं। जब खुले मैदानों में बेटा डायरेक्टली यूं ही डाल दिया जाता है तो ये धूप की वजह से या मौसम की वजह से ये सूखता रहता है। ओके, तो ये आपके पास में क्या होती है, एक नेचुरल सीजनिंग होती है। पहली बात तो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। दूसरा, चांसेस ऑफ डिफेक्ट ज्यादा होते हैं। रीजन क्या है, क्योंकि देखो भाई कोई भी चीज में डिफेक्ट कब होंगे, जब उसके ऊपर कंट्रोल नहीं किया जा सकता तो डिफेक्ट ज्यादा आ जाएंगे। ठीक है, क्योंकि भाई आपके पास सूरज दादा का कंट्रोल तो है नहीं कि आपने ये घुमाया रेगुलेटर और सूरज की रोशनी कम होगी, ज्यादा किया तो तेज होगी। बेटा हीटर थोड़ी है तुम्हारा, नहीं हो सकता ऐसे, एसी थोड़ी तुम्हारा। तो यहां पर आपके पास टेम्परेचर या टेम्परेचर वेरिएशन के ऊपर जब आपके हाथ में कंट्रोल नहीं होता तो वहां पे डिफेक्ट होने के चांस ज्यादा हो जाएंगे, आपको ये नहीं पता चलेगा। अब देखो हर लकड़ी के अंदर, सुनना इस बात को ध्यान से <clears throat> भाई, हर एक जो लकड़ी आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो तो हर लकड़ी के अंदर, हर लकड़ी के अंदर सेम मात्रा में मॉइस्चर कंटेंट तो होगा नहीं, किसी के अंदर कम होगा, किसी के अंदर ज्यादा होगा, लेकिन वो सूख कहां पे रही है, सेम धूप के अंदर, एक ही टेम्परेचर वेरिएशन के अंदर सूख रही है। तो वहां पे अलग अलग लकड़ी, कोई जल्दी सूख जाएगी, कोई बाद में, तुम्हें पता ही नहीं चलेगा और उसमें डिफेक्ट्स आना चालू हो जाएंगे या फिर क्रैक्स आना चालू हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अब देखो <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में, जब नेचुरल सीजनिंग करते हैं तो उसके बाद पंद्रह परसेंट मॉइस्चर कंटेंट रह जाता है। लेकिन जब मैं बात करूंगा आर्टिफिशियल सीजनिंग की, तो यहाँ पे लिखा हुआ है बहुत सारे अलग अलग मेथड होते हैं आर्टिफिशियल सीजनिंग के, बट यहाँ पे हम लोग जो मॉइस्चर कंटेंट सीजनिंग के बाद मिलता है वो बारह परसेंट मॉइस्चर कंटेंट आपको प्राप्त होता है, and that is very important. ठीक है बेटा, ओके, तो ये आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम लोग आगे वाली प्रोसेस के ऊपर चलते हैं, that is the third process, और इस प्रोसेस का नाम है बेटा कन्वर्जन ऑफ द टिम्बर। <clears throat> क्या नाम है इस प्रोसेस का? इस प्रोसेस का नाम है बेटा conversion of the timber. Timber का कन्वर्जन हमें कैसे करना चाहिए, ठीक है, टिम्बर का कन्वर्जन जो होता है वो आपके पास कैसे किया जाता है, it is also a very important process. Conversion का मतलब होता है लकड़ी को प्रॉपर शेप और साइज में काटने को ही हम लोग कन्वर्जन कहते हैं। लकड़ी को प्रॉपर शेप और साइज में कन्वर्ट करने की जो प्रोसेस होती है उसी को हम लोग कन्वर्जन कहते हैं। <clears throat> ठीक है, अब ये जो कन्वर्जन किया जाता है ना, ये पांच तरीके का होता है, लेकिन मैं आपको एक चीज बता देता हूं, आप लोग एग्जाम में कंफ्यूज ना हो जाओ, इसीलिए ध्यान रखना, ये जो कंबाइंड कन्वर्जन है ना, ये आपका कभी एग्जाम में आपसे नहीं पूछा जाएगा। कन्वर्जन या सोइंग मैंने आपको बताया भी था उस टाइम पे, तो इसलिए मैंने क्या करता हूं, कंबाइंड कन्वर्जन जो है ना, इसको मैं हटा ही देता हूं यहां से। क्यों बताता हूं बेटा, क्योंकि मुझे पता है कि कंबाइंड कन्वर्जन जीवन में कभी आपसे नहीं पूछा जाने वाला। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपके पास में कि भाई प्रॉपर एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछेगा, एग्जाम में पूछेगा कि लकड़ी को या टिम्बर को प्रॉपर प्रॉपर शेप और साइज देने की जो प्रोसेस होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार आप लोगों से एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। तो लिखा हुआ है कि a process of giving desired shape and size to the desired shape and size to the timber section is called the conversion and the sawing of the timber. ठीक है बेटा, ये चीज आपको ध्यान होगी, क्लियर है एकदम, क्लियर है एकदम बेटा। चलिए अभी देखो, <clears throat> हाँ बेटा, मतलब अभी देखो एक बार अगर आपने पढ़ रखे हैं तो पढ़ लीजिए। नए वाले स्टूडेंट बिल्कुल भी जो आपके जो आते हैं ना आर्टिफिशियल जो मेथड्स ऑफ द टिम्बर, एक काम करता हूं मैं मैं आप लोगों के लिए ना यहाँ पे एक चीज प्रोवाइड करा देता हूं, रुकिए। <clears throat> <clears throat> अभी देखिए एक मिनट रुकिएगा, देखो मैंने यहाँ पे ना आप लोगों के लिए सारे मेथड्स मैं प्रोवाइड करवा देता हूं आप लोगों को। देखिए आपको अगर पढ़ना चाहें तो यहाँ पे मैंने ना सारे मेथड्स करा रखे हैं, आर्टिफिशियल सीजनिंग के मेथड्स प्रोवाइड करा रखे हैं, boiling water, electric seasoning, kiln seasoning, water seasoning और आपके पास में केमिकल सीजनिंग, लेकिन आएगा नहीं, मैं आपको क्लियर बता रहा हूं, और एयर सीजनिंग, ये आपके टोटल है, लेकिन आएगा नहीं इनमें से, इसलिए मैंने आपको क्लियरली बोला था। ओके, दे दिए बेटा, पढ़ना चाहो तो आप कोई भी पढ़ लेना, लेकिन आप फालतू टाइम वेस्ट ही करोगे इनके ऊपर, यहां से क्वेश्चन नहीं बनेगा <clears throat> क्योंकि टिम्बर में बहुत अच्छी अच्छी जगह है जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। सीजनिंग क्या, सॉरी कन्वर्जन क्या होता है? कन्वर्जन का मतलब होता है टिम्बर को प्रॉपर शेप और साइज देने की जो प्रोसेस, टिम्बर को प्रॉपर शेप और साइज देने की जो, हाँ बेटा पेड क्लास में जरूर पढ़ा होगा आपने, क्योंकि वहां पे बेटा टाइम होता है, होता है, आज हमारे पास उतना टाइम नहीं है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट भी नहीं है वो, तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। एग्जाम में पूछा जाता है कि sir sawing of the timber क्या होती है, ठीक है, या कन्वर्जन। तो किसी भी टिम्बर को प्रॉपर शेप और साइज देने की जो प्रोसेस होती है, प्रॉपर शेप और साइज देने की जो प्रोसेस होती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is known as the sawing of the timber या कन्वर्जन ऑफ द टिम्बर। अभी देखें सोइंग जो होती है वो चार तरीके से की जाती है, ऑर्डिनरी, क्वार्टर सोइंग, टेंजेंशियल और रेडियल। पहले तो चारों के चारों नाम याद रखो और कमेंट बॉक्स के अंदर लिख दो क्या क्या नाम है बेटा। सबसे पहला ऑर्डिनरी, क्वार्टर, टेंजेंशियल और द रेडियल सोइंग। अब देखो चारों के बारे में बताता हूं। सबसे पहले एग्जाम में जो क्वेश्चन यहां से बनेगा वो क्या क्या बनेगा। पहली बात, ऑर्डिनरी सोइंग क्या होती है। एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं भाई कि ऑर्डिनरी सोइंग सबसे कम वेस्टेज किस टिम्बर के अंदर होता है। जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसका वो ये है, पूछता है कि सबसे कम वेस्टेज लकड़ी का कहां पर होता है। भाई हम लोग जब कोई भी प्रोडक्ट जब बनाते हैं तो उसमें वेस्टेज ऑफ द टिम्बर भी तो होगा, तो पूछा जाता है सबसे कम वेस्टेज किस टिम्बर में होगा, तो आप आंसर देंगे मिनिमम वेस्टेज होता है आपके पास ऑर्डिनरी सोइंग के अंदर। कहां पे होगा मिनिमम वेस्टेज आपके पास में होगा <coughs> in the ordinary sawing. Ordinary sawing के अंदर मिनिमम वेस्टेज होगा। और ये सबसे आसान, सबसे क्विक और सबसे इकोनॉमिकल मेथड है। इसमें क्या होता है, ब्लेड्स को हम लोग कैसे रखते हैं, आपने देखा होगा लकड़ी के पट्टे टाइप निकल जाते हैं, लकड़ी के बोर्ड टाइप निकल जाते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे साइड से तो ऐसे दिखा रखा है, लेकिन मैं आपको वैसे दिखा देता हूं। जैसे मान लो ये आपका पिथ है, या आपके अलग अलग लेयर्स हैं, ठीक है, बहुत सारी लेयर्स हैं। अब इनमें मान लो ये लकड़ी है आपकी, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, जो ब्लेड्स लगाते हैं, सॉशर्स का मतलब होता है बेटा, यहाँ पे लिखा हुआ ना ब्लेड्स आर, ब्लेड्स का मतलब होता है यहाँ पे आपने रखा ब्लेड्स को और काट दिया पूरा। तो काटोगे तो कैसे लकड़ी आपको देखो, टेंजेंशियल का मतलब है एनुअल रिंग के टेंजेंट के फॉर्म में, एनुअल रिंग का टेंजेंट नहीं तो होगा, और काटते चले जाओ, तो इससे क्या होगा, ऐसी लकड़ी आपको प्राप्त होगी। इसे हम लोग बोलेंगे ऑर्डिनरी सोइंग। कैसी दिख रही है उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, फर्क पड़ेगा किससे कि यहाँ पे सबसे आप लोगों को आ, कम वेस्टेज ऑफ टिम्बर देखने को मिलता है। ये इजी, क्विक और इकोनॉमिकल मेथड होता है, और इसमें हम लोग जो लकड़ी के अंदर जो ब्लेड्स होते हैं उनको एनुअल रिंग के टेंजेंशियल रखते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, <clears throat> ठीक है। एक और बात ध्यान रखिएगा, लिखा हुआ है timber obtained from this timber shows the shrinkage and twist when drying. अब यहाँ पे क्या होता है, जब ये टिम्बर हम लोग यूज करते हैं ना, तो उसमें <coughs> सूखने पर क्या होता है, डिफेक्ट्स आने लगते हैं, इसलिए बहुत अच्छी इसको मेथड हम लोग नहीं मानते हैं। नेक्स्ट सुनेंगे बेटा क्वार्टर सोइंग। अब देखो क्वार्टर सोइंग में क्या होता है, क्वार्टर सोइंग में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पे हम लोग कैसे काटते हैं इसको, तो काटने पे ध्यान रखिएगा, इसमें हम लोग पूरे के पूरे लकड़ी के सेक्शन को चार हिस्सों में 90 डिग्री पर काट देते हैं। जैसे आपको दिख रहा है चार हिस्सों में 90 डिग्री पर काटते जाते हैं। अब तुम बोलोगे ऐसी लकड़ी कैसे प्राप्त हुई इससे चार हिस्सों में बराबर हिस्सों में काटने पर, तो देखो इसको हम लोग ऐसे काट रहे होते हैं, काट दिया, इसको इधर से ऐसे काट दिया हमने, ठीक है। सेम ऐसी फिर एक छोटी लकड़ी यहाँ से ऐसे प्राप्त होगी, फिर एक और प्राप्त होगी यहाँ से, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा आपको लकड़ी जो है प्राप्त होती चली जाती है, ठीक है। तो यहाँ से आपको इस तरीके से मिला। अब इसमें क्या याद रखना है, इसमें सिर्फ इतना याद रखना है कि ये जो मेथड है आप लोगों के पास में कौन से टाइप के पेड़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, that is very important. Indistinct medullary rays. अब आपको ध्यान होना चाहिए इनडिस्टिंक्ट मेडुलरी रेज होता था कॉनिफर ट्रीज का, किसका होता था बेटा इनडिस्टिंक्ट, जल्दी से बताएंगे। इनडिस्टिंक्ट मेडुलरी जो आपके पास में रेज होता था वो किसका हुआ करता था, इनडिस्टिंक्ट मेडुलरी रेज जो हुआ करता था वो आपके पास किसकी होती थी, ये रेज है बेटा, रेज ये किसकी हुआ करती थी, ये होती थी सर आपके पास में कॉनिफर ट्रीज की। तो कॉनिफर ट्रीज के लिए इस पेड़ का इस्तेमाल करेंगे हम लोग। हार्ड नहीं बेटा, हार्ड नहीं बेटा, सॉफ्ट वुड, <clears throat> हार्ड नहीं बेटा, सॉफ्ट वुड। और इसमें हम लोग ब्लेड्स लगा करके पूरी लकड़ी को चार बराबर हिस्सों में 90 डिग्री एंगल पर काटते हैं। नेक्स्ट आपके पास टेंजेंशियल सोइंग। यहां से क्या, क्या क्वेश्चन मिलता है, एक ही क्वेश्चन मिलता है, वो रहा ये पूछता है सबसे वीकेस्ट टिम्बर आपको कहां प्राप्त होती है। सबसे वीकेस्ट टिम्बर हमें मिलती है बेटा किसके अंदर, टेंजेंशियल सोइंग के अंदर सबसे कमजोर लकड़ी हमें प्राप्त होती है। किसके अंदर, टेंजेंशियल सोइंग के अंदर सबसे कमजोर लकड़ी हमें प्राप्त होती है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब तुम बोलोगे सर अभी भी तो हमने 90 डिग्री एंगल पे काटा था ना लकड़ी को, लेकिन नहीं बेटा, इसमें हमने बीचों बीच से 90 डिग्री पर काट दिया था। लेकिन यहां पर हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> यहां पर हम लोग देखिए एक ब्लेड हमने ऐसे लगाया जो कि इस वाली एनुअल रिंग के कैसा था, टेंजेंशियल था, ठीक है, इस वाली एनुअल रिंग के टेंजेंशियल। एक ऐसी हमने इस वाली साइड में 90 डिग्री पर एक और ब्लेड लगाया, तो ये दोनों ब्लेड जहां पर एक दूसरे को कट करेंगे, मतलब ये दोनों ब्लेड या दोनों टेंजेंट, ये दोनों टेंजेंट आपकी जहां पे कट रही होंगी वो 90 डिग्री एंगल बनेगा। तो हम लोग लकड़ी को फिर ऐसे काटेंगे, इससे हमें ऐसी लकड़ी प्राप्त होगी, ठीक है। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पहला क्वेश्चन ये है, यही पूछा जाएगा, और एक और क्वेश्चन पूछेगा तो यही पूछ सकता है, हालांकि यही क्वेश्चन पूछेगा, इसके अलावा और कोई नहीं पूछेगा, लेकिन <clears throat> फिर भी अगर आपसे पूछ लेता है, मान लो उसकी इच्छा है पूछने की, तो आपसे पूछेगा कि जो टिम्बर आपको प्राप्त होता है उसको हम यहाँ पे पॉलिश नहीं कर सकते, जो टिम्बर इससे प्राप्त होगा उसको पॉलिश नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट देखेंगे बेटा, नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे क्या है आपके पास में, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे बेटा, ठीक है। चलिए लिखा हुआ है रेडियल सोइंग और द रिफ्ट सोइंग। एग्जाम में पूछा जाता है radial sawing is also known as, radial sawing को हम लोग और क्या बोलते हैं, तो बेटा इसे हम लोग रिफ्ट सोइंग के नाम से जानेंगे। एक क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, जो मैंने शुरुआत में आप लोगों को बताया था कि सबसे कम वेस्टेज ऑफ द टिम्बर होता है वो ऑर्डिनरी सोइंग में प्राप्त होता है। इसमें बताएंगे सबसे ज्यादा जो आप लोगों को फायदा होता है वो आपके पास किसमें होता है बेटा, रेडियल, सॉरी सबसे ज्यादा वेस्टेज जो होता है वो किसके अंदर होता है आपके पास रेडियल में, सबसे कम वेस्टेज किसके अंदर होता है तो आपके पास ऑर्डिनरी सोइंग के अंदर। सबसे कम किसमें होगा, ऑर्डिनरी सोइंग के अंदर, सबसे ज्यादा किसमें होगा, रेडियल सोइंग के अंदर प्राप्त होगा। लेकिन यहां पे लकड़ी आप लोगों को कैसी मिलती है, यहां पे आप लोग ध्यान रखना, स्ट्रॉन्गेस्ट टाइप ऑफ लकड़ी आपको प्राप्त होती है। देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया था वीकेस्ट लकड़ी प्राप्त होती है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना हाई क्वालिटी टिम्बर आपको प्राप्त होती है, ठीक है। तो देखो पिज्जा जैसा स्लाइस कट जाता है। रेडियल का मतलब क्या हुआ, रेडियल की डायरेक्शन में। लेकिन एक बात को ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकता है आप लोगों से। रेडियल की डायरेक्शन में तो मैं बात कर रहा हूं, <clears throat> लेकिन देखो रेडियल की डायरेक्शन में तो मेडुलरी रेज भी होती है ना, लेकिन हम लोग अब तुम बोलोगे सर मेडुलरी रेज तो आपके सारे के सारी एनुअल रिंग को बांध के रखने का काम कर रही थी, तो अगर आपने वही काट दी तो इसका मतलब उसकी तो बांध के रखने की क्षमता खत्म होगी, फिर तो स्ट्रेंथ कम होनी चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होता। एक्चुअली क्या होता है, मान लो मेडुलरी रेज, रेज आपकी यहाँ पे है, तो हम लोग क्या करते हैं, जो कट लगाते हैं ना मेडुलरी रेज के एकदम साइड में लगाते हैं। यहाँ पे मेडुलरी रेज है तो जो कट लगाएंगे वो मेडुलरी रेज के एकदम साइड में लगाएंगे, उसके पैरेलल। पैरेलल लगाने से क्या होगा, मेडुलरी रेज आपकी कटेंगी नहीं। अगर मेडुलरी रेज आपकी नहीं कटेंगी तो फिर आप लोगों को क्या होगा, यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्गेस्ट टाइप ऑफ लकड़ी प्राप्त होगी। तो लिखा भी हुआ है देखो, sawing is done parallel to the, ये मेडुलरी रेज लिखा हुआ बीच में, <clears throat> टू द मेडुलरी रेज। जो आपके पास सॉइंग होती है, जो कटाई की जाती है, वो मेडुलरी रेज के पैरेलल काटते हैं हम लोग, and perpendicular to the rings. मतलब कैसे हुआ देखो, ये अगर मैं इस पे एक टेंजेंट ड्रॉ करूं, अगर मैं आपसे कहता हूं कि भाई मैं अगर इस जगह पे एक टेंजेंट ड्रॉ करूं, तो ये जो टेंजेंट है, ध्यान से देखिए, ये मेडुलरी, ये जो कट जा रहा है आप लोगों का ऑरेंज कलर का, ये जो कट जा रहा है, ये ब्लेड लगा हुआ है, ये मेडुलरी रिंग जो, सॉरी मेडुलरी जो रेज है उसके तो कैसी होगी, पैरेलल। और ये जो आप लोगों के पास में रिंग है, इस पे एक टेंजेंट ड्रॉ करा तो इसके कैसी होगी है, 90 डिग्री पे। देख सकते हैं आप लोग कि मेडुलरी रेज के पैरेलल और रिंग्स के पर, रिंग्स, रिंग्स का मतलब क्या हुआ, रिंग्स का मतलब हुआ आपके पास में एनुअल रिंग्स, एनुअल रिंग्स के परपेंडिकुलर काटी जाती है, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है कि जो हाई क्वालिटी टिम्बर होती है वो यहां पर प्राप्त होती है, क्योंकि मेडुलरी रेज जो होती है वो कटती नहीं है इस मेथड के अंदर, और इस कारण से उसकी स्ट्रेंथ भी ज्यादा होती है, ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, आपके पास लिखा हुआ है wastage of the timber is high. अब देखो एक बच्चा कह रहा है कि sir wastage of the timber high है तो इसको कर क्यों रहे हैं, क्योंकि बेटा क्या होता है, कुछ कुछ जगहों पर ना हमें ज्यादा स्ट्रेंथ की आवश्यकता होती है। कई बार तुमने देखा होगा बहुत सारी चीजें मार्केट में ऐसी बनती हैं जिनमें wastage of the timber, wastage of the material ज्यादा होता है, लेकिन मार्केट से उस प्रोडक्ट को बेच के, जैसे मान लो कोई एग्जाम, फॉर एग्जांपल तुमने देखा होगा किसी दुकान के अंदर तुम गए होंगे और वहां पे एक तुमने मूर्ति देखी होगी जिसको देख के तुम्हारा दिल खुश हो गया होगा, दिल खुश, और तुमने उस लकड़ी की कोई मूर्ति है मान लो, और उस लकड़ी की मूर्ति देख के तुमने, तुम्हारा दिल खुश हो गया, तुमने उससे पूछा कि यार कितने रुपए की है भाई, तो उसने बताया कि एक लाख रुपए की है। फिर तुमने एक लाख रुपए की क्या है इसमें, एक लाख रुपए का, तो इसका मतलब वो उसको पता है जिसने बनाई है उसमें एक लाख रुपए का क्या है, उसमें बेटा वेस्टेज ऑफ द टिम्बर ज्यादा हुआ होगा, उसकी मेहनत बहुत ज्यादा लगी होगी, उसके अंदर पॉलिशिंग में खर्चा बहुत ज्यादा हुआ होगा। इसलिए हम लोग बोलते हैं कि जब कोई चीज ऐसे बनती है तो उसका जो पैसा ले लिया जाता है, पैसा रिकवर होता है बेटा, वो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के बाद में जब वो पूरा पूरा पैसा उसकी सेल कॉस्ट से निकाल लिया जाता है, ठीक है। चलिए बात समझ में आ गई, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बाद, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं बेटा, that is the wastage of the timber यहाँ पे ज्यादा होता है। अब हम लोग बात करेंगे बेटा क्या क्या पढ़ेंगे, that is the conversion of the timber, sorry हम लोग पढ़ेंगे प्रिजर्वेशन ऑफ द टिम्बर। अच्छा, कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को दिए हुए हैं, कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, चलो उनके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। क्वेश्चन आपके पास में है, जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन आपका क्या लिखा हुआ है। Which of the following is an example of the endogenous trees. इनमें से एंडोजीनस ट्रीज का एग्जांपल कौन सा है, जल्दी से मुझे बताएंगे। <clears throat> एंडोजीनस पेड़ का एग्जांपल इनमें से कौन सा है, ये बात जल्दी से बताएंगे बेटा मुझे। एंडोजीनस पेड़ का एग्जांपल इनमें से कौन सा है, जल्दी से बताएंगे। जो ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ कहां होती है, अंदर की तरफ होती है, उनको एंडोजीनस पेड़ कहते हैं बेटा। आज लग नहीं रहा कि paint वाला चैप्टर चालू होगा, लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं, ठीक है। एंडोजीनस पेड़ आपके पास में कौन से होंगे, ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ कहां पे होती है, अंदर की, सॉरी, ऐसे पेड़ जिनकी ग्रोथ अंदर की तरफ होती है, उनको हम लोग कहते हैं एंडोजीनस ट्रीज। तो आंसर क्या आएगा बेटा, bamboo is the correct answer for this question, ठीक है। 98% बच्चों ने सही आंसर दिया, जिसमें सबसे तेज पीयूष, आकाश, विकास, विवेक कुमार, इन्होंने बहुत फास्ट दिया, बाकी लोगों ने आप देख ही सकते हैं दिया ही है फास्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो bamboo is the correct answer for this question. Next question है आपके पास में, which of the following is not a property of coniferous trees? That is also a very important question. 45 second का टाइम आपको देते हैं। 411 स्टूडेंट ने ज्वाइन कर रखा है इसको, जल्दी से बताएंगे बेटा क्या आंसर आएगा। क्या लिखा हुआ है कि जो कॉनिफर ट्रीज होती हैं उनके क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, <clears throat> जल्दी से बताएंगे कॉनिफर ट्रीज की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को दिमाग लगा के आंसर देना है बेटा। कॉनिफर ट्री जो होते हैं इनकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, दे आर हैवी, हैवी होते हैं, they are light in colour, annual rings होती है आपके पास वो डिस्टिंक्ट होती हैं, और जो स्ट्रक्चर होता है वो रेजिनियस होता है। जल्दी से आंसर देंगे कि आ, कौन सी इसकी एक प्रॉपर्टी नहीं है, इज नॉट अ प्रॉपर्टी. ये हैवी होती है, इनकी लाइट इन कलर होती है, तीसरा एनुअल रिंग्स होती हैं, उनको बहुत ही डिस्टिंक्टली देखा जा सकता है, या फिर लास्ट में लिखा हुआ है कि they their structure is the resinous, उनके जो स्ट्रक्चर होते हैं वो आपके रेजिनियस होते हैं। क्या हम लोग इस पे अगर ध्यान दें तो क्या सही है क्या है, जल्दी से बताएंगे मुझे, ठीक है। बहुत शानदार, बहुत ही शानदार भाई, सभी एकदम जबरदस्त आंसर दे रहे हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा बेटा, दे आर हैवी, क्योंकि हैवी किसके अंदर होता है, डेसिडियस के अंदर। पूछा किसके अंदर है बेटा, कॉनिफरस के अंदर। तो आंसर क्या आएगा, A is the correct answer. देखते हैं 85% बच्चों ने आंसर सही दिया, बाकी बच्चे बेटा गलत कर रहे हैं। पढ़ने के बाद भी अगर ऐसी मूर्खता करोगे तो फिर तो बेटा तुम मार खाने लायक हो, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर क्या आएगा बेटा, दे आर हैवी, क्योंकि दे आर हैवी नहीं होते। ये क्या होते हैं बेटा, ये लाइट इन कलर होते हैं, सॉरी लाइट होते हैं, लाइट वेट, ठीक है। <clears throat> ये ध्यान रखेंगे। आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, A will be the correct answer. Very nice. आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में क्या है उसको भी देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखा है thin layer of the fresh sap lying between the sapwood and the inner bark. तो लिखा हुआ है बेटा, देखो सबसे पहले क्या था आपके पास में, पिथ, उसके बाद में हार्टवुड, फिर सैपवुड, फिर कैम्बियम लेयर, और उसके बाद में बार्क। सही है बात। तो इसमें पूछा जा रहा है आप लोगों से कि भाई सैपवुड और इनर बार्क के बीच में कौन होगा। चलो 30 सेकंड का टाइम आपको देते हैं, 45 सेकंड का दे देते हैं। इसका आंसर बताइए भाई जल्दी से, क्या आएगा इसका आंसर।
क्या आएगा? तो पहली बात तो यहाँ पे इसको इसको हमने क्या बताया था, इसको पिथ बताया था, इसको क्या बताया था, इसको हार्टवुड बताया था, इसको क्या बताया था, इसको सैपवुड बताया था। ये आपका कैम्बियम लेयर हो गया। उसके बाद में ये आपके पास में इनर बार्क, ये आपके पास में आउटर बार्क, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा बेटा आपके पास? आंसर आएगा आपके पास में, बहुत बढ़िया, क्या आंसर आएगा? आंसर आएगा आपके पास में D will be the correct answer for this question. D आपके पास इस क्वेश्चन का एकदम परफेक्ट आंसर हो जाएगा। <clears throat> होएगा कि नहीं होएगा? होएगा। तो डी आपके पास में इस क्वेश्चन का एकदम परफेक्ट और सही आंसर हो जाएगा। <clears throat> सही है बात। तो देखो कैसे, क्योंकि सर यहां पे पूछा हुआ है कि बिटवीन द, देखो मैंने आपको याद कराया था physics IOM PHSC physics, अब इसमें पूरी स्पेलिंग नहीं लिखनी, फिजिक्स आईओएम मैंने आपको तरीका बताया था, फिजिक्स आईओएम मैंने एक तरीका बताया था आप लोगों को, बताया था कि नहीं बताया था? फिजिक्स आईओएम एक तरीका बताया था। तो इसमें आपसे पूछ रखा है भाई कि दो चीजें पूछ रखी है, क्या पूछ रखा है कि सर सैपवुड और इनर बार्क के बीच की वैल्यू बताइए, मतलब इनर बार्क, तो सैपवुड ये रहा बेटा, इनर बार्क ये रहा, इनके बीच में कौन आ गया? कैम्बियम लेयर आ गया। <clears throat> क्या आ गया? कैम्बियम लेयर आ गया। तो कैम्बियम लेयर आने से इसका आंसर क्या आ जाएगा? डी आंसर सही हो जाएगा। ठीक है भाई, समझ में आए? अभी एक बार मुझे ना कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोगों को सुपर वाला रिस्पॉन्स बताओ कि अभी तक हमने देखो इस चैप्टर को लगभग 80 टू 85% हमने कवर कर लिया है, इसके सिर्फ डिफेक्ट्स मेन है जो कि जरूरी है। एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताओ इस चैप्टर तुम्हें मजा आया समझने में, अभी जो आज हमने शुरू किया एक एक चीज दिमाग में गई होगी, कहां से क्वेश्चन बन सकता है, कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, हम लोग नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में क्या होगा, नेक्स्ट पॉइंट में आंसर कैसे निकाला जाएगा बेटा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में आपका आंसर कैसे निकाला जाएगा जल्दी से देखेंगे बेटा। जो आपके पास में रिस्पॉन्स है ना, रुकना नहीं चाहिए। ठीक है बेटा, हाँ रेस्पॉन्स जो है आपके पास में रुकना नहीं चाहिए, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा बेटा, रिस्पॉन्स जो है रुकना नहीं चाहिए, खतरनाक वाला रिस्पॉन्स होना चाहिए। देखो मैंने रेगुलर पहले दिन से लेकर अभी तक जो मैंने आपको बात बताई, ठीक है, पहले दिन से लेकर अभी तक जितना भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया पूरा वो पढ़ाया जो एग्जाम में आता है। हर साल आप लोगों से एग्जाम में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बढ़िया आप लोगों से पूछा जाता है। ठीक है, हाँ अभी दिमाग में रहना चाहिए, दिल दिमाग हर जगह पे बेटा रहना चाहिए। क्या कह रहा हूं, दिल दिमाग बेटा हर जगह पर ये चीज रहनी चाहिए, नहीं रहेगी तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, हर टॉपिक के अंदर जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको पढ़ाए हैं हर टॉपिक के अंदर जो क्वेश्चन बनेंगे बेटा वो यहीं से देखने को मिलेंगे। ओके चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करें बेटा। यहां तक की बातें एकदम जबरदस्त तरीके से क्लियर हो गई होंगी, बहुत ही शानदार, ऐसा ही रिस्पॉन्स होना चाहिए, इस एनर्जी से आप काम करिए। देखो मैं आया था सुबह, मेरा गला खराब, तबीयत खराब थी, बट आप लोगों का जो डेडिकेशन है, आप लोगों की जो एनर्जी है ना, उससे मुझे क्रॉस एनर्जी मिलती रहती है, वापस से एनर्जी मिलती रहती है। मैंने आपको शुरू में क्या बोला था, तबीयत खराब हो, कुछ भी हो जाए, तबीयत खराब हो जाए, दिमाग खराब हो जाए, डिमोटिवेशन आ जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन ये साहस नहीं टूटना चाहिए, प्रयास नहीं टूटना चाहिए, ये हौसला नहीं टूटना चाहिए, ये एग्जाम में सेलेक्ट होने की जो जिद है वो नहीं टूटनी चाहिए, और ये सिलसिला जो चल रहा है ये लगातार बरकरार जारी रहना चाहिए, एग्जाम के आखिरी 10 सेकंड तक चलना चाहिए। उसके बाद अपने मन को शांत करिएगा, एग्जाम में बैठिएगा और जबरदस्त वाला रिस्पॉन्स दीजिएगा, एग्जाम में फोड़ के आइएगा, ऐसा वाला अपना एटीट्यूड रखिएगा। तो ये हर एक चीज आप लोगों को बेहतर तब बना पाएगी जब आप कंसिस्टेंट रहेंगे। कंसिस्टेंट नहीं रहोगे कुछ नहीं मिलेगा, कंसिस्टेंट रहोगे जीवन में सब कुछ मिलेगा, सब कुछ हासिल होगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी सारी बातें बहुत बढ़िया से समझ में आई होंगी, और अगर समझ में आ गई हैं तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। और उस टॉपिक का नाम क्या है बेटा? उस टॉपिक का नाम है दैट इज, कहां गया वो टॉपिक हमारा, that is the that is the पहले मैं आपको डिफेक्ट्स पढ़ाऊंगा बेटा, ठीक है, फिर मैं आपको प्रिजर्वेशन के ऊपर बात करूंगा। ओके, डिफेक्ट्स ऑफ प्रिजर्वेशन के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेटा क्वालिटी ऑफ द टिम्बर क्या होती है, फिर हम लोग प्रिजर्वेशन को लास्ट में देखेंगे। पहले हम लोग देखेंगे क्वालिटी ऑफ द टिम्बर आपके पास क्या होती है, <clears throat> ठीक है। क्वालिटी ऑफ द टिम्बर आपके पास में क्या होती है ये पहले समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए आइए समझते हैं एक बार। पहले तो यहाँ पे दे रखा है कि भाई एक अच्छी जो लकड़ी होती है, अच्छी जो लकड़ी होती है ना उसकी तीन चीजें बहुत ज्यादा आवश्यक होती हैं। एक अच्छी जो लकड़ी होती है बेटा उसकी ना तीन चीजें बहुत ज्यादा आवश्यक होती हैं। एक बच्चा कह रहा है सर कल क्लास होगी, हाँ बेटा कल क्लास होगी, जो मैंने आपको बताया था कि आप मे, आप मेरे साथ मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट कर लीजिए। मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल ये रहा, ठीक है, आप मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट कर लो। मक्कारी दिखाते हो, कनेक्ट करोगे तो वहां पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। This is my official Telegram channel Devesh sir PW, आप यहाँ पे मुझे कनेक्ट कीजिए। यहाँ पे आप लोगों को डेली पता चलेगा कब क्लास होगी कब नहीं होगी, कौन सी नई चीजें हैं, कौन सी एग्जाम में आप लोगों को आवश्यक चीजें हैं, हर एक चीज के ऊपर हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करते रहते हैं, ठीक है। तो इसे आप लोग जरूर कनेक्ट कर लीजिए। This is my official Telegram channel Devesh sir PW, very important for you, ठीक है। अगर आप ज्वाइन करोगे तभी आपको पता चलेगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, <clears throat> ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। देखिए बेटा, यहाँ जब भी कोई लकड़ी के बारे में हम लोग बात करते हैं तो किसी भी लकड़ी के अंदर या किसी टिम्बर सेक्शन के अंदर तीन ही चीजें आपके पास सबसे ज्यादा जरूरी होती हैं, ठीक है। तीन चीजें आपके पास में सबसे ज्यादा जरूरी होती हैं, कौन कौन सी? पहली जो चीज है आपके पास वो है आपके पास में स्ट्रेंथ, दूसरी जो चीज है आपके पास वो है ड्यूरेबिलिटी, और तीसरी चीज है वो है फिनिश्ड अपीयरेंस। देखो जब भी कभी हम लोग मार्केट से कोई फोन खरीदने जाते हैं तो फोन खरीदने जाते हैं तो हम उससे तीन चीज पूछते हैं कि यार ये बढ़िया होना चाहिए, बढ़िया मतलब ये ऐसा होना चाहिए इसमें सारे फीचर्स मौजूद हैं, मतलब उसके अंदर ड्यूरेबिलिटी मतलब स्ट्रेंथ के बारे में बात किया कि उसके अंदर सारे स्ट्रेंथ फीचर्स हो, मजबूत होना चाहिए फोन। उसके बाद में ड्यूरेबिलिटी मतलब लंबे समय तक चले, ऐसा ना हो मुझे चार महीने में इसको बदलना पड़ जाए। और सबसे मेन चीज दिखने में बढ़िया होना चाहिए। फ्रिज भी हम खरीद के लाते हैं तो ऐसा लेके आते हैं, लकड़ी के साथ भी ऐसा ही है। टिम्बर सेक्शन का मतलब ये हो गया कि भाई उसकी स्ट्रेंथ, उसकी ड्यूरेबिलिटी और उसकी जो फिनिश्ड अपीयरेंस है वो बढ़िया होनी चाहिए, उसी को हम लोग एक अच्छी टिम्बर मानते हैं, ठीक है। ये बात तो आपको क्लियर हुई। अब अगर ये बात क्लियर हो गई तो देखिए <clears throat> यहां पे लिखा हुआ है एनुअल रिंग जो थी वो एकदम पास पास, एग्जाम में क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है आपके पास में, या फिर ऐसे भी कह सकते हो ये एक फील्ड टेस्ट होते हैं। क्या कह रहा हूं बेटा, ये आपके फील्ड टेस्ट होते हैं। किसके फील्ड टेस्ट होते हैं, टिम्बर के फील्ड टेस्ट के नाम से भी इसको जान सकते हो। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं बेटा, यहाँ पे लिखा हुआ है नैरो एनुअल रिंग्स, मतलब जो आपकी एनुअल रिंग्स है ना वो आप काफी पास पास होनी चाहिए। अगर पास पास आपकी एनुअल रिंग्स होंगी ना तो उससे क्या होगा, आप लोगों को स्ट्रेंथ जो है वो ज्यादा मिलेगी। जितनी ज्यादा क्लोजर द रिंग्स, रिंग जितनी ज्यादा क्लोज होंगी स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा, क्योंकि कॉम्पैक्टनेस जो होगी, कॉम्पैक्टनेस उसके अंदर उतनी ज्यादा होगी। नेक्स्ट पॉइंट, <clears throat> ये आपको बताई दिया, कॉम्पैक्ट मेडुलरी रेज का मतलब होता है कि जो मेडुलरी रेज है आप लोगों की, उन्होंने उन जो आपकी रिंग्स है ना उनको मजबूती से पकड़ के रखा हो। तीसरा point, dark colour, dark colour की लकड़ी अच्छी होती है, मैंने आपको बताया था डेसिडियस ट्रीज की बात कर रहे हैं। यूनिफॉर्म टेक्सचर का मतलब अगर पेड़ को काट रहे हो तो पेड़ को काटने के बाद उसका क्रॉस सेक्शन देखा तो ऐसा ना हो कहीं से लाल रंग का हो रहा है, कहीं से काले रंग का, कहीं से, मतलब किसी जगह ऐसा ना हो कि किसी जगह ज्यादा उसमें कोई फंगस लग गया, किसी जगह से सही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। होमोजीनियस स्ट्रक्चर होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, स्वीट स्मेल, उसकी जो स्मेल है वो अच्छी होनी चाहिए, वो मतलब मिठास भरी। आपने देखा होगा कभी कोई लकड़ी जो होती है उसको ताजा लकड़ी को आप काट के किसी जगह से स्मेल करके देखो ना, वो आपको स्वीट स्मेल देगी। Next point, shining fresh cut surface, जब उसको किसी सरफेस को आप कट करोगे तो कट करने के बाद क्या होगा, वो आप लोगों को एकदम शार्प या साफ दिखना चाहिए, ठीक है, या फिर शाइनिंग चमकता हुआ सरफेस आपको दिखना चाहिए। Okay okay <clears throat> next point, okay चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, when struck timber should produce clear ringing sound। जब दो लकड़ी के टुकड़ों को आपस में आप बजाओगे ना तो आप लोगों को बेटा मेटलिक रिंगिंग साउंड सुनाई देगा। क्या करोगे, जब लकड़ी के दो लकड़ी के टुकड़ों को आप आपस में बजाओगे तो आप लोगों को मेटलिक रिंगिंग साउंड सुनाई देगा। Next point, when free from the defect in the timber, timber में जो है डिफेक्ट से फ्री होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, हैवी वेट, इसका जो वेट है लकड़ी का वो हैवी होना चाहिए। Third point, last point, timber should have the straight fibres. जो टिम्बर है उसमें जो फाइबर्स है, फाइबर्स का मतलब समझते हो रेसे, जैसे हमारी बॉडी है, अब हमारी बॉडी किस किस से मिलकर बनी है, टिश्यूज को सुना है ना, कोशिका, ऊतक, अंग, इनसे मिलकर के बनी है। ऐसे आपके पास प्लास्टिक जो होता है रेजिन से मिलकर के बना होता है, paint आपका बेस वगैरह व्हीकल वगैरह से मिलकर बना होता है। ऐसे आपके पास जो लकड़ी होती है, आपने देखा होगा कोई भी लकड़ी को आपने कटी हुई टूटी हुई लकड़ी देखी होगी तो उसमें बहुत बारीक बारीक ना रेसे होते हैं, बहुत बारीक बारीक व्हाइट या क्रीम कलर के आपके रेसे आप लोगों को देखने को मिलते हैं। ठीक है बेटा, ये बात क्लियर होगी। अभी हम लोग बात करेंगे sir defects of the timber के बारे में <clears throat> कि टिम्बर के डिफेक्ट्स आपके पास कौन कौन से होते हैं, and that is important, right, है ना, ये इंपॉर्टेंट है आपके पास में। ओके चलिए, ओके अब पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे डिफेक्ट्स ऑफ द टिम्बर. देखो बेटा, पहली बात तो टिम्बर एक नेचुरल मटेरियल है, जैसे हम लोग नेचुरल हैं, सुनिएगा इस बात को ध्यान से, जैसे इंसान यानी कि हम हम लोग कैसे हैं बेटा, हम लोग नेचुरल हैं, तो जैसे बेटा हम नेचुरल हैं ना <clears throat> ऐसे ही टिम्बर भी नेचुरल होता है। <clears throat> जैसे मैं और आप नेचुरल हैं, ऐसे ही टिम्बर भी नेचुरल होता है। क्या कभी ऐसा है कोई इस क्लास के अंदर ऐसा बैठा हुआ है, एक नौजवान जवान जिसको कभी जीवन में कोई बीमारी हुई ना हो, जुकाम बुखार खांसी भी नहीं हुई हो, उसका कभी सर दर्द नहीं करा हो, हाथ पैर दर्द नहीं करे हो, ऐसा कभी हुआ है? नहीं हो सकता। इसका मतलब no human being is perfect, कोई भी ह्यूमन बीइंग आपका परफेक्ट नहीं है। सेम ऐसे ही नो वन द टिम्बर, कोई भी टिम्बर या कोई पेड़ आपका परफेक्ट नहीं हो सकता। मतलब कि यहां पे लिखा हुआ है timber is a natural product, timber आपका एक नेचुरल प्रोडक्ट होता है और ये रेयरली ऐसा होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि टिम्बर में कोई बीमारी ना आए या टिम्बर कोई इंपरफेक्शन ना हो, मतलब टिम्बर के अंदर कोई डैमेजनेस ना हो या टिम्बर के अंदर कोई इंपरफेक्शन ना हो या टिम्बर के अंदर कोई बीमारी ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्या कह रहा हूं बेटा, ऐसा हो ही नहीं सकता। आगे लिखा हुआ है कि ड्यू टू डिफेक्ट्स, अब जो डिफेक्ट्स जो आ रहे हैं, देखो इसके अंदर बीमारियां होंगी, डिफेक्ट्स आएंगे, डैमेज आएंगे, इनके कारण से टिम्बर की जो क्वालिटी है वो क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है। तो एक बेसिक फंडामेंटल हमने समझने की कोशिश करी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, टिम्बर की स्पेलिंग, अरे बेटा कोई बात नहीं है, टाइपिंग टाइम पे हो जाता है। अब तुमको पता है ना लिम्बर नाम का कोई टॉपिक तो है नहीं, क्या नाम था तुम्हारा, रुको, शेरी, शायरी की मस्ती, यार तुम तो बेटा खूब मस्ती में ले रहे हो। हाँ पढ़ाई पे ध्यान दो, क्या क्या नाम रख लेते हो भाई तुम। <clears throat> एक बच्चे ने भी लिख रखा था, मैं पढ़ रहा था, क्या नाम था, आ, लादेन वगैरह ऐसा कुछ नाम रख रखा था। अरे भाई तुम थोड़ा सा इंडिया में रह रहे हो, अच्छे से नाम रखो, सुंदर सुंदर कितने सारे नाम है, अपने खुद के नाम रख लो, खुद का नाम कितना सुंदर है, यही रख के तुम्हें चीजें मिलेंगी। चलो बेटा आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में डिफेक्ट्स ऑफ द टिम्बर. अब देखेंगे हम लोग कि टिम्बर के डिफेक्ट्स होते क्या हैं। <clears throat> टिम्बर के डिफेक्ट्स होते क्या हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं बेटा। देखो सबसे पहली बात समझने की कोशिश करेंगे कि टिम्बर के डिफेक्ट्स हैं। देखो हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कि जब पेड़ के ऊपर नेचुरल फोर्सेस लगते हैं। अच्छा, पेड़ के कोई नेचुरल फोर्सेस के बारे में बताएगा? पेड़ के नेचुरल फोर्सेस कौन से होते हैं? तो आप बताएंगे सर पेड़ के ऊपर लगने वाले नेचुरल फोर्सेस, नेचुरल फोर्सेस होते हैं आपके पास, आंधी हो गई, तूफान हो गया, ठीक है, बारिश आ गई, ये सभी क्या है बेटा, दीज या तेज तूफान चल रहा है, हवा चल रही है, एक दिशा में बहुत तेज हवा चल रही है, तो वो क्या होता है बेटा आपके पास, that is known as the natural forces. तो अब हम लोग सबसे पहले यहाँ पे पहला जो टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इसके अंदर शेक। देखो एग्जाम में डायरेक्ट डायरेक्ट बता रहा हूं क्या पूछेगा तो क्या आंसर देना है। अगर आप लोगों के सामने एक वर्ड लिखा हुआ है जहां पे लिखा हुआ है separation of the wood from the between the annual ring, मतलब जब आपके पास एनुअल रिंग्स जो थी, बहुत सारी एनुअल रिंग होती है, अगर बहुत सारी एनुअल रिंग में से अगर क्या हो जाए बेटा, बीच में से लकड़ी गायब हो जाए, क्या बोल रहा हूं, बहुत सारी एनुअल रिंग्स में से अगर बीच में से अगर वो लकड़ी गायब हो जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, <clears throat> that is known as the shake, उसको हम लोग शेक नाम देंगे, शेक बोलेंगे उसको हम लोग, ठीक है। अब यहां पर बोल रहा है कि अगर मान लो जैसे फॉर एग्जांपल आपके मुंह में से मान लो दांत गायब हो जाए, मान लो इस पॉइंट को समझने की कोशिश करना, मान लो मैं कहता हूं कि आपके मुंह में से दो दांत गायब हो जाएं, कितना भद्दा लगेगा, अरे हाय हाय शक्ल भी नहीं देखी जाएगी तुमसे शीशे में। सेम ऐसे ही अगर किसी लकड़ी में से, किसी पेड़ में से क्या हो जाए बेटा, आपका एक जो लकड़ी है वो सेपरेट हो जाए, अलग हो जाए, तो क्या होगा, उसका अपीयरेंस अच्छा नहीं होगा। तो लिखा हुआ है separation make the wood undesirable. जो सेपरेशन होता है, किसका सेपरेशन, लकड़ी का जो सेपरेशन अगर हो जाए तो उससे क्या होगा बेटा, काफी वो अनडिजायरेबल हो जाएगी। व्हेन अपीयरेंस इज इंपॉर्टेंट, जब उसका सुंदर दिखना बहुत इंपॉर्टेंट है ना, तो ऐसी सिचुएशन में अगर लकड़ी के ऊपर वहां से क्या निकालिए, लकड़ी को अगर थोड़ा सा निकाल लिया जाए और उसका सुंदर दिखना बहुत जरूरी है, तो वो बहुत अनडिजायरेबल हो जाएगा उसके लिए। अब ये जो शेक होते हैं ना बेटा, ये आपके पास कितने तरीके के होते हैं, ध्यान रखिएगा। शेक आपके पास में चार तरीके के होते हैं। पहला लिखा हुआ है आपके पास में स्टार शेक, हार्ट शेक, चार तरीके के शेक होते हैं, star shake, heart shake, cup shake और रेडियल शेक। चारों के बारे में आप लोगों को बता दूं, बहुत सिंपल है, ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> देखो एक याद हो जाएगा ना तो तुमको सब याद हो जाएगा। क्या हो गया, हार्ट वुड, हार्ट शेक याद रखिए। जैसे हम लोग अगर सिंपल सी बात करें, हार्ट कहां पे था, देखो यहां पे मैं बताता हूं हार्ट कहां पे था आप लोगों का, आपको पता होना चाहिए। सॉरी <clears throat> लास्ट वाली थोड़ी ज्यादा होगी। हाँ, हार्ट कहां पे था बेटा आपका, हार्ट आपके पास में होता है अंदर, ये रहा हार्ट। तो अगर मैं आपसे कहूं कि कोई भी आपका क्रैक्स अंदर हार्ट से, मतलब अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है, तो मैंने बोला आप लोगों के पास कि जब आपका क्रैक कहां से कहां जा रहा है बेटा, अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है, अंदर से बाहर की तरफ का आपका क्रैक जा रहा है, अंदर से बाहर की तरफ, मतलब कहां तक जा रहा है बेटा, सेप तक जाता है। दिख रहा है आप लोगों को, पिथ से लेकर के और सेप वुड तक जाता है। तो इस क्रैक को अगर बाहर की तरफ जा रहा है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, this is known as the heart shake, ठीक है, क्या बोलेंगे, हार्ट शेक। अब इसका जस्ट उल्टा मान लो, इसका जस्ट उल्टा मतलब सर अगर आपका जो क्रैक है वो बार्क पे स्टार्ट होता है और वो पिथ तक जा रहा है, मतलब बाहर से स्टार्ट हुआ ऐसे और कहां तक जा रहा है आपका, पिथ तक जा रहा है। तो मान लो यहां से स्टार्ट हुआ, जैसे कोई लकड़ी ऐसे फटती होगी, देखा तुमने लकड़ी फट जाती है ऐसे, जैसे आपने देखा होगा यहां से ऐसे लकड़ी जो है फट जाती है, इधर से भी फट जाएगी, इधर से फट जाएगी लकड़ी, बाहर से इस तरीके से फट जाती है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, that is known as the star shake. तो स्टार शेक क्या हुआ आपके पास में, जब आपकी कोई लकड़ी है, अब अगर वो क्या हो जाए बेटा, बाहर से क्रैक आना चालू और पिथ तक पहुंचे तो उसको बोलेंगे स्टार शेक। अगर अंदर से बाहर की तरफ आ रहा है तो उसको बोलेंगे बेटा हार्ट शेक। अब तीसरा पॉइंट आपके पास आएगा, देखो जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में चलती हैं, क्या कह रहा हूं, देखो दो चीज समझो, यहां पे लिखा हुआ है कप और रिंग, दो नाम लिखे हुए हैं, कप और रिंग। देखो कप किसको बोलते हैं, ये कप है आपके पास, जैसे चाय पीने का कप कैसा होता है, ऐसा ही तो होता है, या ऐसे बोल दो, ये कप कैसा होता है बेटा, ऐसा होता है कप, है ना, ऐसा। और रिंग कैसी होती है, रिंग आपकी ऐसी होती है। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर मैं पूरे की बात करूंगा कंप्लीट, अरे बन जा भाई रिंग, अगर मैं कंप्लीट की बात करूंगा तो ये आपके पास क्या है, रिंग, और ये आपके पास में क्या है, कप। तो देखो मैं आपको बताता हूं <clears throat> जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में चलती हैं, जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में चलती हैं तो वहां पे उनकी एनुअल रिंग जो होती है, टिम्बर की जो एनुअल रिंग होती है ना, वो आपके पास में क्या हो जाती है बेटा, डैमेज हो जाती है। क्या करो बेटा, जब आपके पास एनुअल रिंग्स होती हैं वो आप लोगों की डैमेज हो जाती हैं। अगर मान लीजिए थोड़ी बहुत एनुअल रिंग अगर डैमेज हुई, मान लीजिए आपके पास में ये एक एनुअल रिंग थी, समझिएगा इस बात को ध्यान से समझिएगा, ये आपके पास में कोई एनुअल रिंग्स थी, बहुत सारी एनुअल रिंग मैंने बना दी।
अब मान लो कोई एनुअल रिंग, अब डैमेज को मैं कैसे दिखा रहा हूं यहाँ पे, मान लो थोड़ी बहुत ये वाली रिंग थोड़ी सी डैमेज हुई, यहां से थोड़ी डैमेज हुई, यहां से थोड़ी डैमेज हुई, <clears throat> ठीक है, एस से डैमेज हुई, यहां से थोड़ी डैमेज हो गई, तो इसको तो हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, इसको थोड़ी डैमेज होगी तो इसको बोलेंगे कप शेक। क्या बोलेंगे? कप शेक। और अगर मान लो पूरे का पूरा आपके पास में डैमेज हो गया, जैसे मान लो पूरी की पूरी रिंग ही डैमेज हो गई, क्या हो गया बेटा, पूरी की पूरी एनुअल रिंग ही डैमेज हो गई, पूरी की पूरी एनुअल रिंग ही डैमेज होगी, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, that is the ring shake, इसको हम लोग बोलेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, अभी पढ़ा के बता देता हूं। लिखा हुआ है कि when the wind flow very fast in one direction, जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में चलती हैं तो एनुअल रिंग आपकी डैमेज हो जाती है। अगर कुछ पार्ट डैमेज होता है तो उसको कप शेक बोलेंगे, अगर पूरा पार्ट डैमेज हो जाएगा तो उसको रिंग शेक बोलेंगे। ठीक है, चलिए क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे, that is the radial shake. अब देखो रेडियल शेक क्या होता है, रेडियल शेक इज आल्सो, ध्यान रखना भाई, अगर मैं आपसे कहूं कि पूरे टिम्बर सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई टॉपिक है, उनमें से एक टॉपिक आपका कौन सा है, ये आपका टॉपिक है बेटा, दैट इज द टिम्बर के defects. That is very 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 important topic, ध्यान रखिएगा। अब देखो रेडियल शेक क्या होता है, एक्चुअली में ये shake same to same star shake जैसा दिखाई देता है, जैसा स्टार शेक होता है वो भी वैसा ही होता है, बट डिफरेंस क्या होता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। <clears throat> जैसे कि अब मैंने आपको अभी बताया था, मान लीजिए आपके पास में क्या है, एक क्रॉस सेक्शन है टिम्बर का। अब इस क्रॉस सेक्शन में आपको लिख रहा है कि ऑल्सो ये स्टार शेक जैसा दिखाई देता है। कैसा दिखता है बेटा, ये आपके पास में स्टार शेक जैसा दिखाई देता है। ठीक है, अब देखो जब ये स्टार शेक जैसा दिखाई देता है, ध्यान से सुनिएगा बेटा, जब ये स्टार शेक जैसा दिख रहा है आप लोगों को, तो इस स्टार शेक में क्या लिख रहा है आपके पास में, ये स्टार शेक जैसा दिख रहा है, लेकिन जो इसके क्रैक्स होते हैं ना वो आपके compare to the star shake थोड़े से फाइन होते हैं, मतलब बारीक होते हैं, इरेगुलर होते हैं। इरेगुलर का मतलब कहीं पर होंगे कहीं पर नहीं होंगे। उसके बाद it occur due to the seasoning in the open atmosphere. ये कब होगा बेटा, जब आपने ओपन एटमॉस्फेयर में सीजनिंग करोगे ना, उस टाइम पर आप लोगों को ये वाले डिफेक्ट आने लग जाएंगे आपके टिम्बर सेक्शन के अंदर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। अब देखो इसी का, ये मैंने अभी तक जो पढ़ाया था ना, इसका पहला डिफेक्ट पढ़ाया था आप लोगों को, जिसका नाम था शेक। ये कौन से डिफेक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं, ये वो डिफेक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं जब आपके पास में नेचुरल फोर्सेस के कारण से डिफेक्ट आते हैं। नेचुरल फोर्सेस के कारण से शेक आता है। शेक आपके चार प्रकार के, star shake, heart shake, cup shake और रिंग शेक और रेडियल शेक, चार शेक हो गए। अब हम लोग आगे पढ़ेंगे इसका दूसरा पॉइंट, इसको थोड़ा सा मैं ठीक कर देता हूं, ठीक का मतलब इसको, ये दूसरा डिफेक्ट है आपका, जस्ट वन मिनट। ठीक है, नेक्स्ट डिफेक्ट आपका कौन सा है बेटा, नेक्स्ट डिफेक्ट है आप लोगों के पास में, दैट इज सेकंड डिफेक्ट. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेकंड डिफेक्ट। आप लोगों ने बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पढ़ा होगा, and that is the rind gall. Rind gall क्या होता है, इसको ध्यान से सुनिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों को सुनिए ध्यान से। रिंडगाल और नोट, इन तीनों दोनों में बेटा इतना कंफ्यूज होते हैं बच्चे, इतना कंफ्यूज ना आप लोग इतना परेशान हो जाओगे इस टॉपिक के अंदर कि आप लोग लगेगा यार पता नहीं क्या पूछ लिया इसने। तो मैं आपको बताता हूं, देखो बेटा रिंडगाल क्या होता है, दो चीजें समझिएगा, रिंडगाल और नोट क्या चीज है। जब पेड़ की ग्रोथ हो रही हो, सुनना इस बात को, पेड़ की ग्रोथ हो रही है और किस आपने क्या करा, पेड़ को, पेड़ की जो कोई भी ब्रांच है, ब्रांच है उसको गलत तरीके से काट दिया, प्रॉपर वे में नहीं काटा, गलत तरीके से काट दिया। <clears throat> तो वहां पर क्या होता है, वहां पे एक्स्ट्रा सैपवुड की लेयर चढ़ जाती है। आपने नीम के पेड़ जो होता है, आपने देखा होगा नीम, जो नीम का ट्री होता है, जो नीम का पेड़ होता है, उसमें आपने देखा होगा कई बार जब कोई ब्रांच कट जाती है ना कहीं से, तो वहां पे ना गोंद जैसा गाढ़ा तरल पदार्थ, गोंद जैसा, हम लोग उसको गांव में गोंद बोलते थे, गम बोलते थे, गोंद या गम, ठीक है। तो गोंद जैसा एक तरल पदार्थ देखा होगा आपने, उसके लेयर के ऊपर चढ़ने लग जाता है, ठीक है। तो बेटा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज द रिंडगाल। और उस टाइम पर पेड़ की ग्रोथ रुकेगी नहीं, उसकी एबनॉर्मल ग्रोथ होगी। तो बोला जा रहा है कि जब आपके पास पेड़ की ग्रोथ हो रही है और उसकी ब्रांच को गलत तरीके से काट दिया जाए, एक गलत डायरेक्शन में काट दिया जाए, तो वहां पे बोला है कि एक्स्ट्रा सैपवुड की एक लेयर डेवलप हो जाती है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा सैपवुड की एक लेयर चढ़ जाती है, उसे हम लोग रिंडगाल कहते हैं। अब रिंडगाल के कारण से जो पेड़ की ग्रोथ होती है ना, वो एबनॉर्मल हो जाती है, ठीक है। एबनॉर्मल का मतलब ये हो गया, ऐसा नहीं कि ग्रोथ रुक जाएगी, नहीं, ग्रोथ आपकी उल्टी सीधी होगी। हो सकता है अलग ही दिशा में आप लोगों का आ जाए, ऐसा नहीं होगा कि आम के पेड़ पे जो है अंगूर उगाएंगे, ऐसा नहीं होगा। एबनॉर्मल ग्रोथ का मतलब वो जो ब्रांच है आप लोगों की, हो सकता है वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाए, या हो सकता है वो आगे थोड़ी सी ग्रो करे फिर रुक जाए, फिर और दिन बाद बहुत लंबी ग्रो कर जाए, ऐसा हो सकता है। नेक्स्ट आपके पास में दैट इज द नोट. अब देखो नोट के बारे में बात करूंगा तो लिखा हुआ आपके पास में during the growth of any tree, जब किसी पेड़ की ग्रोथ होती है तो यदि कोई भी ब्रांच को काटा जाए और वहां पे आपकी पेड़ की ग्रोथ ही रुक जाए तो उसको, और वहां पे क्या होता है एक बबल आ जाता है। जैसे आपने देखा होगा कोई पेड़ है मान लीजिए, अब इस पेड़ की एक आपकी ब्रांच है, ठीक है, इधर भी एक ब्रांच थी, इधर एक ब्रांच है, ऐसे ब्रांच है। अब मान लो मैंने क्या किया, मैंने ना इस ब्रांच को काट दिया ऐसे। अब ब्रांच को जब ऐसे काटा तो यहाँ पे क्या हो गया, आपके पास में एक बबल जैसा हिस्सा ऐसे बन जाता है, कई बार तुमने देखा होगा पेड़ के अंदर। तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, इसे हम लोग नोट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, इसे हम लोग नोट कहेंगे। तो नोट क्या चीज है, नोट के अंदर पेड़ की ग्रोथ जो है पूरी तरीके से रुक जाती है। तो दो चीज आप लोग ध्यान रखेंगे and that are very important, ठीक है, बस दो मिनट दे दो, ठीक है। तो दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके पास रिंडगाल और नोट का डिफरेंस क्या है, रिंडगाल और नोट में क्या डिफरेंस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपको समझने के लिए, तो आप इसको ध्यान से समझेंगे और आगे डिस्कशन भी करेंगे इसके बारे में हम लोग, ठीक है। तो रिंडगाल और नोट में बच्चे नहीं समझ पाते, बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो एक सिंपल सा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं बेटा, ये अगर पेड़ की ग्रोथ के टाइम अगर हम लोग लकड़ी को काट दें, लकड़ी को काटने के बाद में अगर वो पेड़ की एबनॉर्मल ग्रोथ हो, वहां पे एक्स्ट्रा सैपवुड की लेयर चढ़ जाए, तो उसे हम लोग बोलते हैं रिंडगाल। और अगर आपके पास में किसी जगह से हम लोग लकड़ी को पेड़ की ग्रोथ के टाइम पे काट दें और वहां पे आपके पास वो लकड़ी की ग्रोथ रुक जाए और वहां पे एक बबल बन जाए, तो उसको बोलेंगे नोट। दोनों चीजें क्लियर हुई। दो पॉइंट और समझेंगे, फिर हम लोग कल पढ़ेंगे, इसको कंटिन्यू करेंगे, ये वाला बड़ा चैप्टर है क्योंकि। नेक्स्ट आपके पास देखो तीसरा जो पॉइंट मैं आपको, चौथा जो पॉइंट है हमारे पास वो है आपके पास ट्विस्टेड फाइबर क्या होता है। पांचवा आपके पास में फॉक्सीनेस और एक और है आपके पास अपसेट। अब आपको एक चीज क्लियर होगी यहाँ पे, वो चीज क्या है बेटा आपके पास, वो चीज ये है कि जब आप लोग यहाँ पे इन सारे डिफेक्ट्स को पढ़ोगे, ये सिर्फ और सिर्फ मैं बेटा डिफेक्ट्स को इस तरीके से क्लासिफाई किया है कि आपके मन में कंफ्यूजन कभी क्रिएट ही नहीं होगा। देखिएगा ध्यान से क्या लिखा हुआ है, मैंने आपको बताया कि ट्विस्टेड फाइबर क्या होगा। ट्विस्टेड फाइबर का मतलब जैसे अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला था, जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में चलती हैं तो आपकी एनुअल रिंग डैमेज हो जाती है, और जब एनुअल रिंग डैमेज होती है, अगर उसका कुछ पार्ट डैमेज होगा तो उसको कप, और ज्यादा पार्ट डैमेज हो गया तो उसको रिंग, उसको हम लोग क्या बोलते, सॉरी आ, उसको हम लोग रिंग बोलेंगे, ठीक है, रिंग शेक। अब देखो यहाँ पे भी लिखा हुआ है, जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में चलती हैं तो टिम्बर जो के जो टिम्बर के जो ग्रेन्स होते हैं वो ट्विस्ट हो जाते हैं, और इस डिफेक्ट को हम लोग ट्विस्टेड फाइबर बोलते हैं। और ये जो ट्विस्टेड फाइबर होता है ना, ये सिर्फ एक ही दिशा में होता है। अब मैं आपको इसका एक सिंपल तरीका बताता हूं, ध्यान से सुनेगा बेटा। रेडियल शेक कहते हैं कि ये रेडियल शेक आपका same to same star shake जैसा ही दिखाई देता है, मतलब क्रैक्स आपके पिच से स्टार्ट, बार्क से स्टार्ट होंगे, पिच तक जाएंगे, लेकिन ये जो क्रैक्स होंगे ना, ये इरेगुलर क्रैक्स होंगे, मतलब कहीं पर होंगे कहीं पर नहीं होंगे। पूरा अंदर तक कई बार क्या होगा, आपके पास में जो क्रैक है वो पूरा पिच तक जाएगा, कई बार नहीं जाएगा, और ये बारीक क्रैक्स होते हैं, लेकिन दिखने में स्टार शेक जैसे होते हैं। क्लियर? अब दूसरा पॉइंट सुनिएगा, and that is very important topic जो कि आप लोगों को समझना चाहिए, जो मैंने बताया था ट्विस्टेड फाइबर क्या है। देखो ये आपको ट्विस्टेड फाइबर ध्यान रखना है। जैसे कोई पेड़ था, ठीक है, जड़ से एकदम मजबूत है पेड़ आपका कुछ ऐसे लगा हुआ था। अब मान लो ये कोई पेड़ था, तेज हवा एक साथ एक दिशा में चली, ऐसे तेज हवा चली, क्या होगा, ये जो पेड़ है ना पूरा का पूरा ये जो पेड़ है आपके पास, जड़ इसकी डैमेज तो होंगी ही होंगी, लेकिन पेड़ जो होगा पूरा पूरा आपका टेढ़ा हो जाएगा, ऐसे ऐसे टेढ़ा हो जाएगा, ठीक है। तो टेढ़ा होने की वजह से क्या होगा, इसके जो आपके ग्रेन्स हैं, ग्रेन्स जो होंगे वो भी क्या हो जाएंगे, ट्विस्ट हो जाएंगे। तो ग्रेन्स भी आपके ट्विस्ट हो जाएंगे, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, that is known as the twisted fibre. ध्यान से सुनना बेटा इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको क्या बोला बेटा, जब आपके तेज हवा चलने के कारण से जब ग्रेन्स, जब पूरा पूरा पेड़ आप लोगों का ऐसे झुक जाएगा, पेड़ आप लोगों का ऐसे टेढ़ा हो जाएगा, तो उसको बोलेंगे बेटा ट्विस्टेड फाइबर। अब फॉक्सीनेस सुनो, फॉक्सीनेस इज इंपॉर्टेंट। फॉक्सीनेस होता है बेटा, कई बार हम लोग क्या देखते हैं कि जब पेड़ आपका बूढ़ा हो जाता है, फॉक्सीनेस क्या होता है, पेड़ जब आप, ये इंपॉर्टेंट है बेटा सारे के सारे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको पढ़ा रहा हूं अभी। जब पेड़ आपका बेटा बूढ़ा हो जाता है ना, क्या कह रहा हूं, जब आपका पेड़ बेटा बूढ़ा हो जाता है, बूढ़ा हो जाता है, तो पेड़ के बूढ़े होने पर या फिर उसमें लैक ऑफ द वेंटिलेशन आ जाता है। लैक ऑफ द वेंटिलेशन का मतलब होता है पेड़ आपका बूढ़ा तो हो ही गया, लेकिन उसमें वेंटिलेशन की भी कई बार कमी होती है, तो उस जगह पर पेड़ के सरफेस के ऊपर व्हाइट, रेड और सॉरी रेड और येलो कलर के धब्बे आपको दिखाई देते हैं, और इसे हम लोग फॉक्सीनेस कहते हैं। लास्ट में एक अपसेट और बताता हूं, तीसरा लास्ट है, फिर हम लोग कल पढ़ेंगे। अपसेट क्या होता है, जब तेज हवाएं एक दिशा में एक साथ चलती है ना, तेज हवाएं एक दिशा में एक साथ चलती है, ध्यान से सुनिएगा इस बात का, यहां पे भी आया, यहां पे भी आया, वहां पे भी आया था, तीनों में लेकिन डिफरेंस समझ लीजिए। वहां पे मैंने बताया था तेज हवाएं जब एक दिशा में चलती हैं, जब एनुअल रिंग डैमेज हो जाती है, कुछ पार्ट डैमेज हुआ तो कप शेक, पूरा पार्ट डैमेज हुआ, पूरी रिंग डैमेज हुई तो उसको रिंग शेक। यहां पे बताया तेज हवाएं एक दिशा में एक साथ चलेंगी, ट्विस्टेड फाइबर मतलब आपके जो ग्रेन्स है वो मुड़ गए, पूरा पेड़ मुड़ गया एक दिशा में, तो उसको बोलेंगे ट्विस्टेड फाइबर। और जब आपके पास में जब आपके पास में अपसेट की मैं बात करूंगा तो अपसेट क्या कॉल कल करूंगा बेटा, अपसेट की बात करूंगा जब तेज हवाएं एक साथ एक दिशा में एक साथ चलती है और पेड़ टूट जाए, ठीक है, तो पेड़ क्या होगा, मान लो बेटा आपके पास में कोई पेड़ है, अब आपके पास मान लो एक पेड़ है ये, ठीक है, अब ये पेड़ ऐसे था, अब ये पेड़ क्या हुआ, यहां से आपके पास में टूट गया, ठीक है। अब आपके पास जब पेड़ ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा आपके पास ये पेड़, ऐसे तो टूटेगा बेटा, पेड़ आपका ऐसे टूटेगा, ठीक है, तो पेड़ आप लोगों का ऐसे टूटेगा, तो आपने देखा होगा इसके पूरे के पूरे जो जो ये जो पार्ट होंगे वो क्या हो जाएंगे बेटा, यहां से आपके पास में डैमेज हो जाएंगे पेड़ आपके, ठीक है। ये क्या होगा बेटा, अब जब आपका पेड़ ऐसे टूटेगा तो पेड़ आपका इस तरीके से डैमेज हो जाएगा। आई थिंक आप लोगों को बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, क्लास का जो टाइम है बेटा वो डेली 8 से 10 बजे तक टाइम होता है, ठीक है। कल की क्लास में हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, डोंट वरी, आप लोगों को बहुत अच्छा कुछ पढ़ाऊंगा मैं नेक्स्ट वाली क्लास के अंदर, तो आप परेशान बिल्कुल भी मत होइएगा, ओके। और मेरा जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है आप लोग अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए, जैसे देवेश सर पीडब्ल्यू, यहाँ पे आपको क्लास की पीडीएफ भी मिल जाएगी और पीडब्ल्यू ऐप पे भी आपको क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी। तो जल्दी से एक बार मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिसने भी नहीं किया है उनको, ठीक है। चलिए मिलते हैं बेटा हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर। आई होप आप लोगों को क्लास बहुत बेहतरीन लगी होगी। कल की क्लास कोई मिस मत करना। paint, distemper, विटामिन लोग याद नहीं कर पाते, भूल जाते हैं, मेरी क्लास में आप लोगों को ऐसा नहीं होगा, उम्मीद कर रहा हूं आप लोग बेहतरीन तरीके से उसको समझोगे, 1% दिक्कत नहीं आने दूंगा किसी भी टॉपिक के अंदर। और रिवाइज करते रहिए, वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आफ्टर दिस क्लास कि आप लोगों की क्लास कैसी लगी, और साथ में ये भी बताइएगा कि आप लोगों को कॉन्फिडेंस इस क्लास से कैसा बढ़ रहा है और कौन-कौन SSC JE 2024 को टारगेट कर रहा है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care, thank you so much, signing off, bye bye.